हेलो 10th क्लास स्टूडेंट्स, आप सबका स्वागत है definitesuccess Pathshala के इस प्यारे से प्लेटफॉर्म पे। एक अकेला ऐसा प्लेटफॉर्म जो आपको देता है बेस्ट एजुकेशन, वो भी बेस्ट फैकल्टीज के द्वारा, ऑफलाइन मोड और ऑनलाइन मोड दोनों मोड्स में। चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो इस वीडियो में मैं कवर करवा रहा हूं आप लोगों को सैम्पल पेपर, वो वाला जो सा सीबीएसई ने खुद रिलीज़ किया है। तो बेसिक मैथमेटिक्स का आप यहाँ पे सैम्पल पेपर देख रहे हैं जो कि सीबीएसई द्वारा रिलीज़ किया गया पेपर है। तो इसलिए आप यहाँ पे देख भी रहे हैं कि ये cbse sample paper है, जिसमें इस वीडियो में मैं सिर्फ आपको कवर करवा रहा हूँ सी और डी वाला सेक्शन। अब ए और बी सेक्शन जो इससे पहले के दो सेक्शन थे वो ऑलरेडी मैं वीडियो आपको प्रोवाइड कर चुका हूँ। अगर किसी भी स्टूडेंट ने अभी तक उस वीडियो को वॉच नहीं किया है तो आप एक काम करिए, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, लिंक क्लिक करिए और लिंक क्लिक करते ही आप यहाँ पे मेरा जो पुराना वाला सेक्शन था उसको वॉच कर सकते हैं। तो सेक्शन ए और बी जहाँ पे एमसीक्यू वेराइटी थी, वो वेरी शॉर्ट आंसर टाइप की वेराइटीज़ थी, उनको मैं ऑलरेडी कवर कर चुका हूँ। अब यहाँ पर हम लोग सी और डी ऑप्शन कवर अप करने जा रहे हैं। तो भाई सी एंड डी ऑप्शन, मतलब सी एंड डी वाला जो सेक्शन है उसमें क्वेश्चन नंबर 26 से आप इस वीडियो में वॉच करेंगे क्वेश्चन नंबर 35 तक, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 26 से पहले का जो है क्वेश्चन नंबर 1 से लेके क्वेश्चन नंबर 25 वो ऑलरेडी आपके पास रिलीज है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक अवेलेबल है। स्टार्ट करते हैं इस क्वेश्चन को। तो prove that root three is an irrational number. और अगर आपने वो सारे सैंपल पेपर्स वॉच किए हैं जो definitesuccess Pathshala के खुद के बुकलेट में प्रोवाइड किए गए थे, उन क्वेश्चंस में भी मैंने इस क्वेश्चन को इंपॉर्टेंट बताया है कि आपको रूट इर्रेशनल नंबर्स दे देंगे कि इनको प्रूफ करिए कि इर्रेशनल नंबर है। रूट थ्री, रूट फाइव कुछ भी दे सकते हैं, वो रूट सेवन दे देंगे, वो कहेंगे इसको प्रूफ करिए कि इर्रेशनल नंबर है। तो इस वैरायटी का क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो सकता है, 2 से 3 मार्क्स का क्वेश्चन डेफिनेटली मैं कहूँगा आपको देखने को मिल सकता है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो अगर रूट थ्री को इर्रेशनल बोलना है तो यहाँ पे प्रॉपर तरीके से अगर मैं लिखूं सॉल्यूशन और हर एक स्टेप लिख के दिखाऊं तो यहाँ पर मैं पहले तो बोल दूंगा कि let root three be a rational number, root three be a rational number. और अगर ये रैशनल नंबर है दैट मीन्स यहां पर इसको हम p बाई क्यू के फॉर्म में डिनोट कर सकते हैं, जहां पर हम बोलेंगे where where p and q both are co-prime numbers, p and q both should be, both should be, तो यहां पे ये आ जाएगा both should be co-prime numbers। कैसे होने चाहिए? Co-prime numbers होने चाहिए। चलिए अब दूसरी बात करते हैं यहाँ पर, तो P by Q को प्राइम नंबर्स होने चाहिए। अब मुझे अपनी बात को कॉन्ट्राडिक्ट करना है, देखिए मुझे प्रूफ ये करना है कि इरेशनल नंबर है, तो मैंने क्या लिया, रैशनल नंबर। तो जब मैंने रैशनल नंबर बोला तो मेरी बात यहाँ पे कॉन्ट्राडिक्ट होने वाली है, मुझे P and Q को को प्राइम प्रूफ करने की कोशिश करनी है और मैं नोटिस करूंगा कि P and Q को प्राइम नहीं है। अब को प्राइम का मतलब समझ आना चाहिए। को प्राइम का मतलब ये है कि दोनों में जो कॉमन फैक्टर है वो सिर्फ वन है, अदर देन वन और कुछ नहीं है। मतलब को प्राइम नंबर्स उनको बोलेंगे जिसमें कॉमन फैक्टर सिर्फ वन होता है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर मैं दोनों तरफ पे स्क्वायरिंग करता हूँ, अगर मैं दोनों स्क्वायरिंग करता हूँ ऑन स्क्वायरिंग बोथ साइड्स, तो आप नोटिस करेंगे ऑन स्क्वायरिंग बोथ साइड्स हम ये नोटिस करेंगे कि ये फ्रैक्शन बन जाएगा P square by Q square which is equals to three, ऐसे ही बनेगा। और क्यू स्क्वायर को अगर मैं यहां ले गया तो पी स्क्वायर की वैल्यू मुझे मिलेगी three Q square. That means अगर मुझे पी की वैल्यू चाहिए, आप समझना इस चीज को, अगर मुझे पी की वैल्यू चाहिए तो पी में एक थ्री एज अ फैक्टर होना चाहिए जो यहां पे इस थ्री को कट कर पाएगा। डन। तो यहां पे P should be equals to three M. अब ये m कहां से आया, तो ये कोई भी वैल्यू हो सकती है, थ्री एज अ फैक्टर होना चाहिए। अगेन ऑन स्क्वायरिंग दिस, मैं लिखूंगा again on squaring this, again on squaring, तो ये चीज हो जाएगी p square is equals to three m square, मतलब ये हो जाएगा नाइन एम स्क्वायर। तो यहां पर ये हो जाएगा p square is equals to nine m square. अब आप देखना यहां पे ये है मेरी सेकंड इक्वेशन और यहां पे एक पी स्क्वायर की मैंने वैल्यू निकाली थी, इसको अगर मैं फर्स्ट इक्वेशन रख दूं, ठीक है, तो पी स्क्वायर की वैल्यू नाइन एम स्क्वायर और पी स्क्वायर की वैल्यू थ्री क्यू स्क्वायर, अगर इन दोनों को इक्वलाइज कर दूं by first and second, by first and second मैं नोटिस करूंगा कि nine m square is equals to three q square. ऐसे ना लिखते हुए अगर मैं ऐसा लिख दूं कि three q square is equals to nine m square, और इसको सॉल्व करके अगर मैं क्यू स्क्वायर की वैल्यू निकालूं तो ये अगेन थ्री एम स्क्वायर आएगी। और अगर मुझे क्यू की वैल्यू चाहिए तो क्यू की वैल्यू में अगेन अगर मुझे इसको प्रॉपर तरीके से सॉल्व करना है, को प्राइम बनाना है, देखो मुझे तो ये प्रूव करना है कि P and Q को प्राइम है, तो आप नोटिस करेंगे कि P में तो मैंने ये प्रूव किया कि P should have three as a factor. यहां पे मैं नोटिस कर रहा हूं कि अगर सिर्फ Q की वैल्यू चाहिए तो again Q should have three as a factor, तो यहां पे मैं थ्री बोल दूंगा। तो मैंने क्या नोटिस किया, मैंने इससे और इससे ये नोटिस किया कि P और Q में one as a common factor नहीं आ रहा, इसमें थ्री भी आ रहा है, तो ये को प्राइम नहीं है। This shows This shows that, this shows that P and Q is not co-prime number. हमने शुरुआत में क्या बोला था कि वो को प्राइम नंबर्स होने चाहिए। यहाँ पे हमने क्या बोला कि वो को प्राइम नंबर्स नहीं आ रहे। तो अगर वो को प्राइम नहीं आ रहे तो that means जो हमने शुरुआत में ये बोला कि let root three be a rational number, ये हमने गलत बोला कि रूट थ्री रैशनल नहीं हो सकता। तो इसका कहेंगे हम therefore root three is irrational number, कि हम रूट थ्री को पी बाई क्यू के फॉर्म में डिनोट नहीं कर सकते। रूट थ्री एक इररैशनल नंबर है, है ना, वो रैशनल नहीं है। तो इस तरीके से आपने क्वेश्चन नंबर 26 जो कि 2 से 3 मार्क्स का डेफिनेटली मैं कहूँगा ये वैरायटी आपको देखने को मिल सकती है इस बार एनुअल आपके एग्जाम्स में, तो यहाँ पे ये ज़रूर तैयारी करके जाइएगा। चलिए मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 27, इसके नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। Find the zeros of the quadratic polynomial. Again यहाँ पर हम लिख लेते हैं सॉल्यूशन, ठीक है, और यहाँ पर इन्होंने बोला है कि आपको हमने दिया है four S square minus four S plus one, यही दिया है, ठीक है। तो इसके जीरोस निकालने हैं, इसका क्या निकालना है, इसके जीरोस निकालने हैं। To find zeros, to find zeros हम 10th क्लास में ये चीज़ सीखते हैं कि जीरोस निकालने के लिए दो तरीके होते हैं। पहला तरीका हम कहते हैं कि मिडिल टर्म स्प्लिट कर दीजिए, और अगर मिडिल टर्म स्प्लिट करने में कोई इशू आ रहा है तो आप क्वाड्रेटिक फॉर्मूले का यूज़ करिए। क्वाड्रेटिक फॉर्मूला का जो पार्ट है इस बार आप लोगों को 10th क्लास स्टूडेंट्स यहाँ पर ओमिट करवा दिया गया था, सीबीएसई ने उस पार्ट को हटा दिया था, तो हम इसको जाएंगे मिडिल टर्म स्प्लिट की तरफ से, ठीक है। इसको नोट करिएगा। To find the zeros of this हम क्या बोलेंगे, तो इसका middle term split by middle term split method, by middle term split, ठीक है। अब मिडिल टर्म स्प्लिट से अगर हम मूव करते हैं तो ये आ जाएगा फोर एस स्क्वायर। देखो four into one is four, तो फोर बनता है टू इंटू टू से, that means minus two S, ठीक है, again minus two S plus one. इन दोनों में से आप एस कॉमन ले लीजिए और टू कॉमन ले लीजिए, ब्रैकेट में आ जाएगा यहाँ पे again two S minus one, और ये टू एस माइनस वन अगर इधर लिख दूं तो यहां पर ये आपका नेगेटिव वन बाहर आ जाएगा, ठीक है। टू फाइंड द जीरोस, पहली बात तो मुझे इस इक्वेशन को इक्वल टू जीरो करना पड़ेगा, तो इसको जीरोस के इक्वलाइज करना जरूरी है। जीरोस फाइंड करने हैं ना, तो जब भी किसी एक्सप्रेशन के जीरोस निकालने हैं तो उस एक्सप्रेशन को इक्वेशन फॉर्म में चेंज करके इक्वल टू जीरो कर दो। तो अगर दी हुई एक्सप्रेशन का मिडिल टर्म स्प्लिट करता हूँ और इक्वल टू जीरो कर देता हूँ तो यहाँ पर इस तरीके से हम लिख सकते हैं। अगेन यहाँ पर टू एस माइनस वन कॉमन आ जाएगा और दूसरा बचेगा again two s minus one equals to zero. तो यहाँ पे आप नोटिस करेंगे जो s की वैल्यू है वो वन बाई टू आएगी, अगेन यहाँ पे भी s की वैल्यू वन बाई टू आएगी। S की वैल्यू देखिए वन बाई टू आई। इन्होंने बोला find the zeros of this quadratic polynomial, निकाल लिया one by two, one by two, done. अब यहाँ पे हमें जो वेरिएबल दिया था वो s दिया था, तो यहाँ पे हमने इस पॉलिनोमियल को हम शुरुआत में ये बोलना चाहिए था कि p in the terms of s given है, ठीक है, तो इसको इक्वल टू जीरो किया। लेट, ये भी एक आप लिख दीजिएगा, let p polynomial given polynomial in the terms of x s equals to zero, तो जाके आपको दो जीरोस मिले हैं। अब ये दो जीरोस मिल गए। क्वेश्चन में नेक्स्ट पार्ट में हमसे बोल रहा है वेरीफाई करिए कि आपने जो किया वो सही किया है। वेरीफाई करने के लिए हम यहाँ पे लिखेंगे to verify, to verify as we know, जैसा कि हमें पता है, हमें ये पता है कि अल्फा एंड बीटा दो जीरोस होते हैं, तो sum of the zeros, sum of zeros that is I dot E alpha plus beta is equals to minus B upon A, ये होना चाहिए, ठीक है। अल्फा प्लस बीटा दो, दो जीरोस का जो सम है वो माइनस बी अपॉन ए के बराबर होना चाहिए। इस केस में जो हमें पॉलिनोमियल गिवन था, polynomial in the terms of S जो हमें गिवन था वो हमें गिवन था क्या, तो वो गिवन था four S square minus four S plus one. इसको अगर मैं जनरल फॉर्म से कंपेयर करता हूं, compare it with general form, compare it with general form, अगर इसको मैं जनरल फॉर्म से कंपेयर करता हूं तो क्या होगा, ए की वैल्यू फोर है, बी की वैल्यू यहां पर माइनस फोर है और सी की वैल्यू आप नोटिस करेंगे वो वन है, ठीक है। जनरल फॉर्म से अगर मैं कंपेयर करता हूं तो ए की वैल्यू, बी की वैल्यू, सी की वैल्यू, अगर ये ए, बी और सी की वैल्यू आप यहाँ पे डालते हैं तो आप नोटिस करेंगे अल्फा प्लस बीटा की जो वैल्यू है वो यहाँ पे निकल के आ रही है minus B upon A, that is minus into minus four upon four, यही निकल के आ रही है, ठीक है। तो ए की वैल्यू यहाँ पर फोर थी, हमने डाल दी। देखिए यहाँ पर minus into minus is plus, तो ये आ जाएगा four by four, that is one.
अल्फा प्लस बीटा दोनों जीरोस का जो सम है वो वन आ रहा है। इधर नोटिस करिए, आपके जो जीरोस निकले जब आप वन बाई टू और वन बाई टू को ऐड करेंगे तो वन आएगा, तो यहाँ पे हमारा सम ठीक निकल के आया, ठीक है। तो ये वेरीफाई करने का तरीका होता है, टू वेरीफाई। तो ये हमने वेरीफाई किया सम को, सम ऑफ जीरोस। अच्छा, अब हमें प्रोडक्ट ऑफ जीरोस को भी वेरीफाई करना पड़ेगा। तो product of zeros that is alpha into beta, तो अल्फा बीटा की वैल्यू सी बाई ए के बराबर आनी चाहिए। अब सी की वैल्यू थी वन, तो ये रहा सी वन, और ए की वैल्यू क्या है फोर, तो वन बाय फोर, ठीक है। अब यहां पर आता हूं तो आप वेरीफाई करिए, one by two into one by two is one by four, yes verify हो रहा है। अल्फा बीटा वन बाय फोर आ रहा है, अल्फा प्लस बीटा वन आ रहा है, यहां पे भी दो जीरोस का sum one by two, one by two one आ रहा है, प्रोडक्ट यहाँ पे वन बाय फोर आ रहा है। यही इन्होंने वेरीफाई करने को बोला था। तो प्रोडक्ट ऑफ जीरोस भी हमने चेक कर लिया और हमने यहाँ पर सम ऑफ द जीरोस भी चेक कर लिया, ठीक है। और जो जीरोस आपके आए थे उनको भी अगर आप सॉल्व करते हैं तो एक स्टेप वो भी आएगी, ठीक है, कि यहाँ पे प्रोडक्ट ऑफ जीरोस वन बाय फोर आ रहा है, ठीक है, सम ऑफ जीरोस वन आ रहा है, आपके जो जीरोस आए उनका सम और उनका मल्टीप्लिकेशन भी वन एंड वन बाय फोर दे रहा है। डन। तो ये वेरीफाई करने का तरीका है। चलिए मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 28 की तरफ। The coach of a cricket team buys four bats. एक क्रिकेट टीम का कोच है, उसने कितने बैट्स लिए हैं? चार बैट लिए हैं, एंड वन बॉल, और एक बॉल खरीदी है, और टोटल जो उसने खर्चा किया है वो है दो हजार पचास रुपए, ठीक है। अच्छा, later she buys three bat and two balls for rupees sixteen hundred. बाद में उसने फिर तीन बैट और दो बॉल लिए हैं सोलह सौ रुपए की। आप बताइए एक बैट और एक बॉल की कॉस्ट क्या है? तो यहाँ पे बेसिकली आपको है ना, मैं कहूँगा इक्वेशन फॉर्म करनी आनी चाहिए। Linear equation in two variables ये चैप्टर है, इसलिए आपको दो यहाँ पर वेरिएबल्स लेके यहाँ पे एक इक्वेशन बना के दिखानी है। तो दोनों कंडीशंस को अगर मैं देखूं तो यहाँ पे मैं पहले तो ये बोलूंगा let the cost of let the cost of one bat is equals to rupees x. Again let the cost of one ball is equals to rupees y. X and Y हमने ले ली, ठीक है। अब according to the given condition लिखना है बकायदा आपको, ठीक है। अकॉर्डिंग टू गिवन कंडीशन, अगर दी हुई कंडीशन पे हम मूव करते हैं तो यहां पर इन्होंने बोला है four bat one ball, four bats and one ball cost rupees, पहला स्टेटमेंट क्या बोला है, रुपीज टू जीरो फाइव जीरो, यही बोला है। इस चीज को अगर इक्वेशन में लिखूं तो एक बैट का कॉस्ट चार रुपए, मतलब चार बैट फोर एक्स के होंगे, एक बॉल वाई रुपीस की है तो प्लस वाई रुपीस आप सामने वाले को अमाउंट पे करोगे दो हजार पचास रुपए। ये आपकी फर्स्ट इक्वेशन हो गई, डन। अच्छा, इसके बाद यहां पर हम जो सेकंड कंडीशन गिवन है उसको देखते हैं। Later three balls, later three bats, three bats and two balls, three bats and two balls cost rupees sixteen hundred, ये कंडीशन दी है। इस कंडीशन को लिखेंगे तो तीन बैट का कॉस्ट थ्री एक्स, टू बॉल्स का कॉस्ट यहाँ पे टू वाई, ये आपका आ जाएगा सिक्सटीन हंड्रेड, ये आपकी सेकंड इक्वेशन बन गई। तो अब आपको देखिए आपके पास दो इक्वेशंस आ गई हैं। एक इक्वेशन है आपके पास four x plus y equal to two zero five zero और दूसरी इक्वेशन आपके सामने है three x plus two y equals to सोलह सौ। इन दोनों में अगर मैं यहाँ पर ये बोल दूं कि ऊपर वाली इक्वेशन में आप टू का मल्टीप्लिकेशन कर दीजिए, मैं क्या बोल रहा हूं यहाँ पे, on multiplying two in first equation, देखिएगा मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, इसको भी हटा देते हैं। चलिए मैं यहाँ पर बोल रहा हूँ on multiplying, on multiplying to both sides, to both sides of first equation, कैसी वाली इक्वेशन है, पहली इक्वेशन में टू का मल्टीप्लिकेशन कर देते हैं तो टू इंटू फोर एट होता है, eight x plus two y, ठीक है, which is equals to two का मल्टीप्लिकेशन यहाँ होगा तो two zero times two five times zero carry one, ये वन नीचे उतरा, two into two is four, चार हजार एक सौ। ये आपकी थर्ड इक्वेशन बनी, ठीक है। अब मैं बोल रहा हूं कि आप फर्स्ट थर्ड में से सेकंड को, थर्ड में से सेकंड को सब्ट्रैक्ट कर दीजिए। On subtracting, subtract, subtract second from third, from third. देखिएगा सेकंड को थर्ड में से हटाया तो आठ एक्स में से थ्री एक्स गए, तो ये बचा इक्वेशन फाइव एक्स।
Two y two y cancel out हो गया, विच इज इक्वल्स टू 4100 में से 1600 हटा दो, तो यहाँ पे 11 में से 6 गए, तो 11 में से 6 गए तो ये आपका बचेगा 5, ठीक है, और 4 बन जाएगा 3, 3 में से 1 गया 2, और x की वैल्यू यहाँ पर आएगी 2500 डिवाइडेड बाय 5, 2500 डिवाइडेड बाय 5, तो x की वैल्यू यहाँ पर आ रही है 500 रुपीज़, 500 x की वैल्यू आई। आपका आंसर क्या बनेगा? तो यही तो हमें निकालना था, तो फाइनली आंसर आ गया। आंसर क्या आया? हमने x लिया था एक बैट का cost, therefore cost of, therefore cost of one bat is rupees 500, 500 रुपए का एक बैट है, ठीक है। बॉल कितने की है? तो यहाँ पे अगर बॉल 500 रुपए वाला कॉस्ट, x की वैल्यू अगर मैं पहले में डाल दूं तो 500 into four will give you 2000, ठीक है, 500 into four will give you 2000, y will be 50 rupees. तो यहाँ पर मैं कहूँगा and the cost of one ball is rupees 50, 50 रुपए की एक बॉल है, 500 रुपए का एक बैट है। अगेन ये वैरायटी इंपॉर्टेंट हो सकती है क्योंकि अगेन क्वेश्चन की वर्ड प्रॉब्लम्स इस साल आपको पढ़ाई गई हैं। वर्ड प्रॉब्लम से कैसे इक्वेशन फॉर्म करनी है, इक्वेशन को कैसे सॉल्व करना है, वही हमने किया, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 28 से हम मूव करते हैं इसके और पार्ट में। क्वेश्चन नंबर 28 में एक और पार्ट भी है। A lending library has a fixed charge for the first 3 days, ठीक है। अ लेंडिंग लाइब्रेरी का मतलब यह है एक ऐसी लाइब्रेरी है जो किराए पे बुक्स देती है, ठीक है। तो फॉर द फर्स्ट 3 डेज, पहले 3 दिन का जो उसका चार्ज है वो फिक्स्ड है। अगर मैं यहाँ पर क्वेश्चन को पढ़ के स्टेटमेंट लिखना चालू करूँ, ठीक है, पहले क्वेश्चन अच्छे से पढ़ लेते हैं। And an additional charge for each day thereafter, एक दिन का एडिशनल चार्ज लगेगा। Sarita paid rupees 27 for a book kept for 7 days. Sarita के पास एक करेक्टर का नाम दिया, एक स्टूडेंट है यहाँ पे सरिता। सरिता ने 7 दिन बुक्स रखी हैं। कितने दिन बुक्स रखी हैं? 7 डेज बुक्स रखी हैं और उसने टोटल 27 रुपीज पे किए। Sushi paid rupees 21 for the book she kept for 5 days. अच्छा, एक और स्टूडेंट है जिनका नाम सुशी है यहाँ पर, उन्होंने 21 रुपए पे किए हैं 5 दिन के लिए। Find the fixed charge and the charge for each extra day. तो यहाँ पर हम अगेन इक्वेशन फॉर्मेशन करते हैं। मैं बोलता हूँ let the fixed charge, fixed charge How many days? First three days. Let the fixed charge for first three days, first three days be rupees X. ये तो फिक्स्ड है, इसमें किसी भी तरह का कोई वो नहीं है अंतर। आप एक दिन बुक रखो, आप दो दिन रखो, पहले तीन दिन चार्ज फिक्स्ड है, ठीक है। तीन दिन के बाद जो चौथा दिन होगा वहां से आपका एडिशनल चार्ज लगना चालू होगा। Also let the additional one day charge, additional one day charge is rupees Y, ठीक है। ये वाई रुपीस एक दिन का चार्ज है, एडिशनल चौथे दिन से लगेगा, ठीक है। तो यहां पर हम बोलेंगे देयरफॉर, सबसे पहले तो इन स्टूडेंट्स की बात कर लेते हैं, सरिता वाला case. Therefore Sarita paid rupees twenty seven for how many days? Seven days, for seven days. तो इसकी इक्वेशन क्या बनेगी? इसकी इक्वेशन बनेगी कि पहले तीन दिन तो उसने एक्स चार्ज किया, प्लस तीन दिन के बाद तो यहाँ पे चार दिन एक्स्ट्रा बुक रखी है, तो फोर इंटू वाई, ये चीज समझनी पड़ेगी, चार दिन हर दिन का वाई रुपीस, तो फोर इंटू वाई, ये टोटल अमाउंट बनता है ट्वेंटी सेवन रुपीस। यही इक्वेशन दी है, मैं बोल देता हूँ ये फर्स्ट पार्ट है, ठीक है। अगेन नाउ दूसरे यहाँ पे स्टूडेंट जिनका नाम है Sushi, paid rupees twenty one, paid rupees twenty one, इक्कीस रुपये पे किए, कितने दिन बुक रखी है? For how many days? Five days, for five days. तो यहाँ पे जो इक्वेशन इनकी बनेगी वो बनेगी, पहले एक्स चार्ज तो उसको देना है जो डिपॉजिट करना है और जाना है, तीन दिन तक कोई टेंशन नहीं। पांच दिन रखी है मतलब दो दिन एक्स्ट्रा रखी है, तो उसका दो दिन का पर डे का वाई रुपीस, तो इनका चार्ज इक्कीस रुपये बनता है। ये आपकी सेकंड इक्वेशन है। डन, ये हो गया सॉल्व। अगर दोनों इक्वेशंस को मैं सब्ट्रैक्शन करूं, मैं क्या बोल रहा हूं, सब्ट्रैक्ट सेकंड फ्रॉम फर्स्ट, यहां पे हम बोल देते हैं, ठीक है, subtract second from first, from first. तो क्या होगा, दूसरे में से पहले को सब्ट्रैक्ट करो, तो एक्स एक्स कट गया, ठीक है, और फोर वाई में से टू वाई गया तो ये बचा two y which is equals to twenty seven में से ट्वेंटी वन गया तो ये बचा सिक्स, दैट मीन्स वाई का चार्ज आएगा थ्री रुपीज। अगर वाई थ्री आया है तो इसको सब्सटीट्यूट करिए, substitute Y in, y की वैल्यू फर्स्ट में डाल दीजिए। चलिए, तो यहाँ पे ये आ जाएगा x plus three into four is twelve which is equals to twenty seven. X की वैल्यू सत्ताईस माइनस बारह आएगी और यहाँ पे जो आपकी x की वैल्यू है सत्ताईस में से बारह हटा दो तो सात तो बचा और आठ और बचा, तो सात सात चौदह पंद्रह रुपये बचेंगे, साथ में दो गए पाँच और ये एक पंद्रह रुपये। ठीक है, तो पहले तीन दिन का चार्ज पंद्रह रुपये फिक्स्ड है, तो मैं बोलूंगा therefore first three days charge, first three days fixed charge, therefore first three day fixed charge is rupees, is rupees, यहां पे x को हमने फिक्स चार्ज माना था, is rupees fifteen and additional charge per day, additional charge per day, एक दिन का जो चार्ज है पर डे के हिसाब से वो चार्ज है रुपीस वाई की वैल्यू, वाई की वैल्यू है तीन रुपए, तो रुपीस थ्री। पहले तीन दिन का तो पंद्रह रुपये देना ही है, फिर हर दिन का तीन तीन रुपये उसको चार्ज पे करना है। तो इस तरीके से किराए का बिजनेस यहाँ पे बुक्स का एक बंदा चला रहा है। ठीक है, मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन की तरफ। चलिए सेक्शन सी में क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन देखिएगा क्या कह रहा है। ये कह रहा है a circle touches all the four sides of quadrilateral ABCD. एक सर्कल है जो क्वाड्रिलेटरल के सारे साइड्स को टच कर रहा है। मैं ऐसा एक क्वाड्रिलेटरल बना देता हूं, ठीक है। अब प्रॉपर उन्हें नाम नहीं दिया है क्वाड्रिलेटरल का, तो मैं बोलता हूं ये सर्कल है, ठीक है, और क्वाड्रिलेटरल के हर एक साइड को वो टच कर रहा है, ठीक है। एक अलग कलर का पेन यूज कर लें, तो यहाँ पर हम रेड पेन से मार्किंग कर देते हैं। तो यहाँ पे थोड़ा सा सर्कल गड़बड़ बना है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं। चलिए ये हो गया। तो एक सर्कल है, क्वाड्रिलेटरल है, क्वाड्रिलेटरल के नाम हम दे देते हैं। क्वाड्रिलेटरल का नाम है ए बी सी डी, ठीक है। इन्होंने ये बोला कि a circle touches all the four sides of quadrilateral ABCD, prove that AB plus CD is equals to AD plus BC। अब देखो सर्कल को टच कर रहा है और सर्कल की बात हो रही है और लाइन हमें दिख रही है बात टच होते हुए, तो हमारे दिमाग में सबसे पहले 10th क्लास में आता है टेंजेंट वर्ड, कि ये जो AD है ये टेंजेंट है, AB टेंजेंट है, CB टेंजेंट है, CD टेंजेंट है, ठीक है। A point outside the circle है, B point outside the circle है, C point outside the circle है, D point outside the circle है। तो हम यहाँ पे ये बोल सकते हैं कि अगर इन टचिंग पॉइंट्स को आप नाम दे दो, मैं नाम दे देता हूं, यहां पे नाम दे देता हूं पी क्यू आर और कैपिटल में दे देते हैं, ठीक है। तो यहां पे हो जाएगा P Q R and S, दे दे ऐसे नाम, ठीक है। तो यहां पे जो टेंजेंट बन के आएगा वो आप नोटिस करिएगा। मैं बोल देता हूं since since A is point outside the circle, outside the circle, therefore हम बोल सकते हैं A S is equals to A P, बोल सकते हैं। ये मेरी फर्स्ट इक्वेशन है। सिमिलरली मैं तीन कंडीशंस और बोल सकता हूं। मैं बोल सकता हूं कि P B is equals to Q B, बोल सकते हैं। अब मैं ए एस ले रहा हूं तो वहां पे बी पी बोलना चाहिए मुझे, है ना, तो मैं बी पी बोलता हूं। यहाँ पे देखिएगा B P is equals to B Q, second equation. उसके बाद C Q is equals to C R, मेरी थर्ड इक्वेशन, और यहां पर D R is equals to D S, मेरी फोर्थ इक्वेशन। और इन सबको अगर आप ऐड कर दो, देखिएगा ऐड कर दें तो क्या होगा, नोट करिए, A S plus B P plus C Q plus D R, ये वाली साइड आपस में ऐड हो जाएगी, कर देते हैं। देखिए ए एस थोड़ा सा दूरी पे लिखते हैं तो एक लंबी इक्वेशन बनेगी, ये बनेगी A S plus B P plus, फिर क्या दिया है सी क्यू प्लस, फिर क्या दिया है D R which is equals to A P plus B Q plus C R plus और डी एस। डन, ये इक्वेशन आ जाएगी। अभी यहां पे अगर हम ध्यान से देखें तो ए एस और यहां पे डी एस है ना, तो ए एस और डी एस हम यहाँ पर अगर इसको ऐसे ना लिखते हुए हम ये बोलते हैं कि A S is equals to A P and D S is equals to D R, तो हमारे लिए ज़्यादा फायदेमंद रहता। देखो मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ, अगर इसको हटा दूँ मैं, हम ये बोल सकते थे कि ये जो आपने लिखा है इसको थोड़ा सा हम करेक्ट कर लेते हैं। करेक्ट मैं कैसे कर रहा हूँ, मैं ये बोल रहा हूँ कि अगर ए एस बोला है is equals to A P, तो नेक्स्ट इक्वेशन में इसी के सीरियल वाइज में लूंगा। ए एस पहले बोला ना, तो यहाँ पे मैं डी एस को लेता हूँ। Similarly D S is equals to D R, ये आएगा, ठीक है। अब ये डी आर हो गया, तो यहाँ पे ये एक मुद्दा खत्म हो गया। अब मैंने यहाँ पे क्या बोला था, डी एस है ना, तो यहाँ पर डी एस के बाद हम बोल देते हैं C Q is equals to C R, ये बोल दें। तो यहाँ पे इधर डी आर है तो इधर सी आर, इस साइड पे हम सी आर ले लेते हैं, तो C Q, C Q is equals to C R, बात तो कोई दिक्कत ही नहीं है, C Q is equals to C R, ठीक है। अब जब इस साइड सी क्यू बोला है तो इधर मैं बोल देता हूँ क्यू बी, ठीक है। तो यहाँ पे हमने सी क्यू बोला है is equals to C R, ये भी हो गया हमारा। और हम क्या बोल सकते हैं, चलिए हमें प्रूफ ये करना था A B plus C D, तो A B plus C D opposite side आनी चाहिए। तो यहाँ पे मैंने ए एस लिया तो अपोजिट साइड ए बी आनी चाहिए, ए एस के साथ में आना चाहिए क्यू बी, तो यहाँ पे मैं बोलूँगा क्यू बी, ठीक है, ए एस प्लस क्यू बी और डी एस, तो ये ऐड होगा, तो Q B is equals to Q B नहीं बी क्यू है ना, तो ये आ जाएगा आपका B Q, B Q is equals to यहाँ पे बी पी कर देते हैं। चलिए ठीक है, तो ये चीज़ हम बोल सकते हैं। और कुछ हम बोल सकते हैं, A S equals to A P हम बोल चुके हैं। चलिए अब बनाने की कोशिश करते हैं। तो ए एस को हम ऐड करेंगे किसके साथ, डी एस के साथ, तो A S plus D S plus ये पूरा ए डी हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे C Q, C Q plus C Q इस साइड पे प्लस, अब सी क्यू के साथ आपको बनाना है क्यू बी को, तो C Q plus Q B, देखिए बी क्यू है ना, तो यहाँ पे A S D S C Q B Q ये हो गया, विच इज इक्वल्स टू ये हो जाएगा आपका A P plus D R plus यहाँ पे ये बनेगा C R plus B P. अगर इसको मैं ध्यान से देखूं तो A S plus D S, A S plus D S पूरा होता है ए डी, तो ये ए डी लिख सकते हैं, plus C Q plus B Q, तो ये पूरी चीज आपकी लाइन बनेगी C B which is equals to A P plus D R, तो ए पी प्लस बी पी, ये है आपका ए पी प्लस बी पी। इस साइड हम थोड़ा सा करेक्ट कर लेते हैं, A P plus B P plus D R plus C R. अगर इसको नोटिस करें तो ये आ गया आपका A D plus C B is equals to A P plus B P will give you A B, plus D R plus C R, तो इसका अपोजिट है D R plus C R, ये हो जाएगा आपका डी सी। अब देखिए जो आपको प्रूफ करना था वो हो गया, A B plus C D ये रहा, which is equals to A D plus B C हो गया। तो यही हमें शो करना था, ये हमने शो कर दिया है। तो क्वेश्चन में क्या दिया था गिवन पार्ट में आपको वो लिखना है सबसे पहले। तो आपको क्वेश्चन में ये गिवन था कि अ सर्कल, सर्कल का सेंटर ओ आपको दिया है, a circle with centre O and having some radius, ये आपको गिवन है। Touches all the four sides of quadrilateral ABCD is a quadrilateral, ABCD is quadrilateral, ठीक है। तो ABCD quadrilateral है, इनके टचिंग पॉइंट को हम नाम दे रहे हैं। तो यहाँ पर हम छोटा सा कंस्ट्रक्शन पार्ट में बोल दें, ऐसे ही बोल दें, let P comma Q comma R comma S be touching points, touching points, ठीक है। तो इसके बाद आप कहानी को चालू कर सकते हैं। कुल मिला के हमने क्वेश्चन नंबर 29 कर लिया है सॉल्व। मूव करिए क्वेश्चन नंबर 30 की तरफ। ये प्रूफ करना है जो कि ट्रिग्नोमेट्री का क्वेश्चन है। देखिएगा एलएचएस को आरएचएस के बराबर प्रूफ करना है। तो सबसे पहले तो मैं लिख देता हूं हमें क्या गिवन है। अगर गिवन पार्ट में जाता हूं तो मुझे गिवन है कोसेक थीटा। क्या गिवन है? Cosec theta minus cot theta का होल स्क्वायर, यही गिवन है, which is equals to one minus cos theta upon one plus cos theta, ये गिवन है। तो यहां पे अगर मैं एलएचएस वाली साइड को पिक कर लूं तो एलएचएस वाली साइड है cosec theta minus cot theta का होल स्क्वायर, और इधर cos theta one minus cos theta and one plus cos theta है, ये प्रूफ करना है। एलएचएस से हमें आरएचएस पे जाना है। तो कोसेक थीटा अगर मैं देखूं तो sine cos tan cosec sec cot, cosec theta को आप रेशियो में लिख सकते हैं वन अपॉन साइन थीटा, लिख दिया, माइनस कॉट थीटा, तो इसको आप लिख सकते हैं sine cos tan cosec sec cot, तो यहाँ पे कॉट थीटा के लिए आप लिख सकते हैं cos theta by sine theta. अगर हम इसी टर्म्स में सबको चेंज कर देते हैं तो हमारा काम थोड़ा सा आसान होता हुआ नजर आ रहा है, ठीक है। अब देखिएगा यहाँ पे अगर ब्रैकेट के अंदर देखूं तो दोनों का डिनोमिनेटर क्योंकि साइन थीटा है तो कॉमन डिनोमिनेटर लिख देते हैं साइन थीटा, और ऊपर आ जाएगा वन माइनस कॉस थीटा का होल स्क्वायर, यही आएगा।
ठीक है, और हम क्या कर सकते हैं, तो यहाँ पर अगर हम नोटिस करें, इन दोनों को सेपरेट करें ऊपर नीचे, तो इसको हम ये भी लिख सकते हैं कि वन माइनस कॉस थीटा का whole square upon sine theta, sine square theta लिख सकते हैं ये वाली स्टेप। और हमें एक फॉर्मूला पता है, अगर हम ध्यान से देखें तो एज वी नो, जैसा कि हमें ये पता है कि हमें क्या पता है कि साइन स्क्वायर, तो लिख लेते हैं sine square theta minus, minus होगा, yes, sine square theta plus cos square theta, तो sine square theta plus cos square theta is equals to one. अब देखो यहाँ पे जैसे कि हमें ये पता है कॉस स्क्वायर थीटा अगर यहाँ ले जाओ तो क्या होगा, ये हो जाएगा साइन स्क्वायर थीटा की वैल्यू कितनी, one minus cos square theta. तो यहाँ पे अगर मैं डिनोमिनेटर में साइन स्क्वायर थीटा की जगह पे one minus cos square theta रख दूं तो ये स्टेप आपकी बन जाएगी वन माइनस कॉस थीटा का whole square upon sine square theta की जगह पे हम लिख देते हैं one minus cos square theta. Done, यही होगा। ठीक है, अभी नेक्स्ट मैं क्या कर सकता हूं, तो one minus cos square theta, यहाँ पे अगर मैं आइडेंटिटी का यूज करता हूँ तो आइडेंटिटी क्या बोलती है, देखो आइडेंटिटी का अगर हम यूज करते हैं तो ये है वन माइनस कॉस थीटा का होल स्क्वायर का मतलब होता है one minus cos theta and one minus cos theta, लेकिन नीचे अगर आइडेंटिटी लगाता हूँ तो ये है आपका A square minus B square. तो आइडेंटिटी मैं लगा रहा हूँ A square minus B square की, जो कि होती है A plus B A minus B. अगर मैं ये लगाऊं तो देखो आपका आंसर आपको निकलता हुआ मिल जाएगा। क्या हो जाएगा, वन माइनस कॉस थीटा का होल स्क्वायर का मतलब है one minus cos theta multiplied with one minus cos theta upon, upon में आप लिख दीजिए one minus cos square theta ना, तो one minus cos square theta की जगह पे हम लिख सकते हैं one plus cos theta and one minus cos theta. Done. अब यहाँ पे वन माइनस कॉस थीटा और वन माइनस कॉस थीटा को अगर मैं कैंसिल आउट कर दूं तो क्या बचा मेरे पास, वही बचा जो आर एच एस में लिखा है। तो यहाँ पे ये मेरे पास आ गया answer one minus cos theta upon one plus cos theta हो गया। तो यहाँ पर ये है आपका आर एच एस के बराबर। हमने एल एच एस से कहानी चालू की थी, आर एच एस पे आके अंत कर दी, तो हेंस प्रूव्ड, यही तो हमें करना था। तो कुल मिला के हमने क्वेश्चन नंबर थर्टी में जो आपका ये ट्रिग्नोमेट्री का क्वेश्चन दिया था हमने कर लिया सॉल्व। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी का एक और पार्ट भी दिया है, अगेन ट्रिग्नो का एक क्वेश्चन है। ये कह रहा है आप अगेन एल एच एस से आर एच एस पे आइए, मतलब इसको सॉल्व करिए और आंसर वन लेकर आइए।
तो चलिए इसको भी चालू करते हैं। तो मुझे एल एच एस क्या दिया है, डायरेक्टली एल एच एस लिख रहा हूं मैं। मुझे एल एच एस में बोला है सेक ए ब्रैकेट में one minus sine A bracket close, और यहां पे लिखा हुआ है sec A plus tan A, यही लिखा है, ब्रैकेट क्लोज, ठीक है। तो सेक ए को अगर मैं देखूं तो sine cos tan cosec sec cot, अगर इसको मैं साइन कॉस के फॉर्म में चेंज करता हूं तो sec A can be written as one upon cos A लिख सकते हैं। अच्छा, और इसको वन माइनस साइन ए रहने दीजिए, इसको अभी नहीं छेड़ रहे। सेक ए को अगेन मैं लिख देता हूं वन अपॉन कॉस ए लिख दिया, प्लस टेन ए के लिए मैं लिख सकता हूं साइन कॉस टेन, तो अगर साइन कॉस के टर्म में चेंज करना है तो ये हो जाएगा sine A upon cos A, लिख सकते हैं, कोई डाउट नहीं, ठीक है। यहाँ पे हम इसको लिख सकते हैं one minus sine A upon cos A, ये दोनों चीजें आपस में मल्टीप्लाई हुई तो ये हो गई। इस ब्रैकेट के अंदर हम इसको लिख देते हैं, क्या लिखें इस ब्रैकेट के अंदर, तो इसको लिख देते हैं one plus sine A upon cos A, ये भी कॉस ए हो जाएगा, तो ये कॉस ए हो गया, सिंपल, ठीक है। अभी इन दोनों का मल्टीप्लाई, तो ये मैंने कॉस स्क्वायर ए लिख दिया गलती से, ये कॉस ए हो जाएगा, यहाँ पे ये कॉस ए हो जाएगा, ठीक है। एलसीएम लिया तो ये कॉस ए हो गया और ऊपर आ गया वन प्लस साइन ए। और अगर मैं यहाँ पर इसको देखूं तो ये हो जाएगा one minus sine A multiplied with one plus sine A upon cos A into cos A will give you cos square A. Done. तो ये हमने एल एच एस का एक स्टेप हमारा बन के आया। हमें देखो आंसर वन लेकर आना है, हमें आर एच एस में वन दिया हुआ है, तो वन लाने के लिए हम क्या करें, तो यहाँ पर one minus sine A can be written as one minus sine A one plus sine A. तो यहाँ पे देखो ये A minus B A plus B के फॉर्म में लिखा है, इसको हम लिख सकते हैं one minus sine square A upon cos square A लिख सकते हैं। और अभी मैंने पीछे एक फॉर्मूला बताया था, मैंने क्या बताया था कि हमें पता है sine square A plus cos square A क्या होता है, sine square A cos square A one होता है, यही होता है। तो कॉस स्क्वायर ए की जगह पे अगर मैं ये साइन स्क्वायर ए यहाँ ले आया तो कॉस स्क्वायर ए की वैल्यू मिल जाएगी, कॉस स्क्वायर ए की वैल्यू मिल जाएगी। या फिर एक काम करो, one minus sine square A cos square A की वैल्यू, तो कॉस स्क्वायर ए की जगह पे मतलब मैं लिख सकता हूँ कॉस स्क्वायर ए यहाँ पर है, ये साइन स्क्वायर ए यहाँ ले गया, तो one minus sine square A. इस चीज का अगर मैं यूज करूं और इसमें सब्सटीट्यूट कर दूं, इस स्टेप के अंदर अगर सब्सटीट्यूट कर दूं तो न्यूमरेटर बन जाएगा कॉस स्क्वायर ए। तो ये स्टेप आ जाएगी cos square A upon cos square A.
ये आपकी स्टेप आई। और cos square A upon cos square A जब ये कैंसिल आउट होगा तो फाइनली ये आंसर आएगा मेरा वन, और आर एच एस भी मुझे वन दिया था, तो hence proved L H S is equals to R H S. ये हो गई हमारी कहानी खत्म, ठीक है। और यही हमें प्रूव करना था कि एल एच एस वन है, हमने वहां पे प्रूव कर दिया। क्वेश्चन नंबर थर्टी भी हमारा हो गया सॉल्व। मूव करिए क्वेश्चन नंबर थर्टी वन की तरफ। इस क्वेश्चन को देखना। अब bag contains six red, four black and some white balls. तो मैं बोलता हूं बैग कंटेन्स, बैग कंटेन्स, ये, ये प्रोबेबिलिटी का question, bag contains six red balls, six red balls. Again हमें स्टेटमेंट दिया है bag contains how many balls, तो यहां पे हमें लिखा है four black balls, four black balls और हमें सम वाइट बॉल्स, तो लेट, इसको हम बोल देते हैं let, let bag contains x number of, contains x number of white balls. हमें नहीं पता कितनी है, सम बोली है, तो मैंने कुछ एक्स मान लिया, कुछ बॉल्स हैं ना उनको एक्स मान लिया। तो कितनी टोटल बॉल्स हैं इस बैग के अंदर, अगर मैं वो बात करूं तो total balls in bag is what? Total balls in bag is six plus four plus x, six plus four plus x, that is ten plus x, ये टोटल नंबर ऑफ बॉल्स है। अच्छा, find the number of white balls in the bag if the probability of drawing a white ball is one by three. ये बोल रहा है if probability of getting an event of white ball is one by three, ये वैल्यू दी हुई है इन्होंने, ठीक है। तो probability of white ball calculate कैसे होगी, तो हम यहाँ पे बोल सकते हैं कि one by three is equals to white balls x number थी और टोटल नंबर ऑफ बॉल्स थी टेन प्लस एक्स, ऐसे ही होगा। ये इक्वेशन अगर मैं यहाँ पे लगा दूं तो मैं यहाँ पर आपको जवाब दे सकता हूँ फर्स्ट पार्ट के लिए। देखिएगा फर्स्ट पार्ट के लिए ये थ्री एक्स हो जाएगा, ये टेन प्लस एक्स हो जाएगा, तो ये हो गया ten plus x which is equals to three x, और ये एक्स इधर गया तो टू एक्स की वैल्यू टेन आएगी, एक्स की वैल्यू यहाँ पर फाइव आएगी। मैं कहूँगा देयरफॉर फाइव वाइट बॉल्स हैं किसके अंदर, बैग के अंदर। Therefore five white balls in bag, done. चलिए यहां पर ये हो गया हमारा फर्स्ट पार्ट खत्म। सेकेंड पार्ट क्या कह रहा है, how many red balls should be removed, कितनी रेड बॉल्स मैं हटा दूं, ठीक है, कितनी हटा दूं।
From the bag for the probability of drawing a white ball to be one by two. अगर मैं चाहता हूं कि वाइट बॉल की जो प्रोबेबिलिटी है वो कितनी आए, वन बाई टू आए, तो सेकेंड पार्ट के लिए मैं यहाँ पर एक शीट ले लेता हूँ। ये सेकेंड पार्ट में बोल रहा है to get, to get probability of an event of white ball equals to one by two, how many balls should be removed of red. तो मैं यहाँ पे बोलूँगा let, let y number of balls, let y number of balls removed. अच्छा कौन सी बॉल्स, तो इसको क्लियर कर देते हैं। Let y number of, let y number of red balls to be removed, to be removed. अगर मैं ये स्टेटमेंट दूं तो अब टोटल बॉल्स कितनी बचेंगी उस पे आ जाते हैं। तो total balls in bag, total remaining balls, total remaining balls in bag. अगर रेड बॉल तुम हटा दो तो रेड बॉल थी कितनी, पहले तो हम उस पर आ जाते हैं। तो रेड बॉल थी छः, छः में से तुमने वाई बॉल्स हटा दी, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ छः में से तुमने वाई बॉल्स हटा दी, तो बैग में अब इतनी बॉल्स बचेंगी सिक्स माइनस वाई। इसमें ऐड कर दीजिए, कितना ऐड कर दें, चार ब्लैक बॉल्स तो एज इट इज है, ये चार black balls as it is हैं, और वाइट बॉल्स हमारा जवाब आया था पाँच, तो यहाँ पर वाइट बॉल्स पाँच हैं। तो टोटल नंबर ऑफ बॉल्स अब बैग में कितनी है, तो मैं कहूँगा वो ये है, क्या है, तो यहाँ पे ये टोटल नंबर ऑफ बॉल्स हमारी निकल के आई हैं six minus y plus nine, और nine plus six is fifteen, fifteen minus y. तो अब ये टोटल नंबर ऑफ बॉल्स है। अच्छा, अगर मुझे वाइट बॉल की अब प्रोबेबिलिटी चाहिए, ठीक है, वाइट बॉल की प्रोबेबिलिटी चाहिए, तो मैं कह रहा हूं वन बाई टू प्रोबेबिलिटी आनी चाहिए। ये कब आएगी? ये आएगी जब आउट ऑफ टोटल बॉल्स आप क्या करोगे, तो वाइट बॉल की प्रोबेबिलिटी ना, तो यहाँ पे वाइट बॉल थी हमारी पांच, ठीक है, five, five out of fifteen minus y, तो ये आपका जवाब निकल के आएगा, ठीक है। फिफ्टीन माइनस वाई यहाँ मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो fifteen minus y is equals to ten, fifteen minus ten ये y की वैल्यू आई, और y की वैल्यू यहाँ पर आएगी पाँच। दैट मीन्स आप आउट ऑफ सिक्स बॉल्स पांच बॉल्स को रिमूव कर रहे हो। तो उन्होंने हमसे मेरे ख्याल से क्वेश्चन यही पूछा था, क्या पूछा था, how many red balls should be removed from the bag so that the probability of drawing a white ball is to be one by two. मैं कहूँगा इस बैग में से जिसमें छः रेड बॉल हैं उसमें से पांच रेड बॉल हटा दो।
डन। तो इस प्रकार से हमने क्वेश्चन नंबर 31 जो कि प्रोबेबिलिटी रिलेटेड था उसको भी कर लिया है खत्म। चलिए मूव करिए क्वेश्चन नंबर 32 की तरफ। ये क्या कह रहा है? Train travels 360 kilometre at a uniform speed. If the speed had been 5 kilometre per hour more, it would have taken 1 hour less for the same journey. Same journey का मतलब डिस्टेंस आपका उन्होंने फिक्स कर दिया। देखिए अगर इस क्वेश्चन की हम शुरुआत करें तो सॉल्यूशन में हम लिख सकते हैं द ट्रेन ट्रेवल्स 360 किलोमीटर, तो distance to be travelled, distance to be covered, तो डिस्टेंस टू बी कवर्ड ये फिक्स है, ठीक है। तो ये हमें दिया हुआ है 360 kilometre, 360 kilometre, 360 kilometre. If the speed had been 5 kilometre per hour more, speed की बात हो रही है, तो अगर स्पीड 5 किलोमीटर पर आवर ज़्यादा होगी तो मैं यहाँ पे बोल रहा हूँ लेट द स्पीड, जो स्पीड है, let the speed be x kilometre per hour, let the speed be x kilometre per hour. अब ये कह रहा है अगर मैं स्पीड बढ़ा देता हूं, ठीक है, if speed increased, if speed increased by 5 kilometre per hour, that means x plus 5 अगर मैं कर दूं, ऐसा कर दूं, ठीक है, if speed is increased it would have taken 1 hour less. कितना टाइम कम लगेगा? एक घंटा कम लगेगा। तो समय की बात की जा रही है, तो समय को अगर मैं देखूं तो स्पीड का फॉर्मूला होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम, और यहां से हम कह सकते हैं कि टाइम का फॉर्मूला बन जाएगा डिस्टेंस अपॉन स्पीड, ठीक है। तो इनिशियली अगर मैं देखूं तो पहले टाइम कितना लग रहा था, टाइम लग कितना रहा था जब डिस्टेंस 360 और x kilometre speed, x kilometre per hour की स्पीड से अगर डिस्टेंस कवर करना था तो टाइम हमें तब लग रहा था 360 बाय एक्स, ठीक है, इतने घंटे लग रहे थे। लेकिन बाद में जब स्पीड को इंक्रीज किया गया, ठीक है, तो टाइम आफ्टर इंक्रीज तब क्या लग रहा था, तो time after increase in speed, तब उस समय जो टाइम लग रहा था वो 360 बाय एक्स प्लस 5। मैंने स्पीड बढ़ा दी, स्पीड बढ़ाई तो एक घंटा कम लगेगा। दैट मीन्स अगर मैं इसको से एक इक्वेशन फॉर्म करूं तो 360 बाय एक्स और माइनस 360 बाय एक्स प्लस 5, इन दोनों का जो डिफरेंस है वो वन आ रहा है, ये ऐसा बोल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर ये बोल रहा है पहले जो स्पीड लग रही थी, सॉरी पहले जो समय लग रहा था, ठीक है, उस समय से अगर मैं इसकी बात करूँ तो अगर मैं स्पीड बढ़ा रहा हूँ तो मैं एक घंटे जल्दी पहुँच जाऊँगा, एक घंटा कम लगेगा, ठीक है, तो जल्दी पहुंचूँगा, इसका मतलब इन दोनों का जो डिफरेंस है वो वन है। अगर मैं यहाँ पे एलसीएम लेके सॉल्व करूँ तो x, x प्लस फाइव और ऊपर न्यूमरेटर में आ जाएगा 360 multiplied with x plus five minus 360 into x, तो ये आ जाएगा 360x which is equals to one. अब ये वाला पार्ट आप यहाँ ले जाइए तो 360 into x is 360x plus 360 into five, तो 360 अगर 5 से मल्टीप्लाई होगा तो 5 0 times is 0, 5 6 times is 30, 3 carry, 5 into 3 is 15, 16 17 18, 1800 यहाँ आएगा minus 360 x which is equals to x into x is x square plus five x, यही निकलेगा। मैंने ब्रैकेट ओपन कर दिया है और कुछ नहीं किया, ठीक है। और ये इधर जाके वन से मल्टीप्लाई होगा तो यही वैल्यू आएगी। चलिए 360x माइनस 360x ये कैंसिल आउट हो गया। इक्वेशन एक क्वाड्रेटिक बनी है x square plus five x और ये वैल्यू उधर चली गई तो minus eighteen hundred is equals to zero. इस इक्वेशन को आप सॉल्व कर दीजिए, आपको x की वैल्यू मिलेगी और x जो है वो स्पीड है और हमसे क्वेश्चन में भी पूछा है find the speed of the train. Actually train की स्पीड कितनी थी। तो चलिए इस इक्वेशन को सॉल्व करते हैं। तो एक शीट ले लेता हूं। तो हमें इक्वेशन क्या दी है, x square plus five x minus eighteen hundred is equals to zero. देखिएगा यही थी हमारी इक्वेशन, इसी को हमें सॉल्व करना है तो इसको सॉल्व कर लेते हैं। चलिए तो 1800 की बात हो रही है, अगर मैं 18 देखूं तो 18 बनता है आपका 3 इंटू सिक्स से, ठीक है, 3 इंटू सिक्स से 18 बनता है। और 18 के फैक्टर बताइए क्या क्या होते हैं, तो ये होता है 2 into nine, two into nine is eighteen, then three into six is eighteen, ठीक है। और यहाँ पर हम और क्या बोल सकते हैं, 18 के लिए 18 इंटू वन बोल सकते हैं, तो 5 आना चाहिए, 5, अच्छा 1800 भी है, तो यहाँ पे अगर 30 इंटू सिक्सटी करूँ तो 6 माइनस थ्री थ्री देगा, 9 माइनस टू आपको 7 देगा, मुझे सेंटर में चाहिए 5, तो 90 इंटू ट्वेंटी, तो 1800 अगर मैं देखूँ तो 18 के लिए और यहाँ पे बन सकता है आपका फैक्टर क्या क्या, तो चलिए 1800 के अगर मैं फैक्टर्स निकाल के देखता हूँ तो ये हो जाएगा two nine times eighteen double zero, again two four times is eight, two five times is ten and zero, Again two two times is four, two two times is four, two five times is ten, five, five four times is twenty, five five times is twenty five. तो two into two four, four into two eight, eight into five is forty. देखो फोर्टी इंटू फोर्टी फाइव अगर मैं करूं तब भी एटीन हंड्रेड आता है। तो यहाँ पे अगर मैं मिडिल टर्म स्प्लिट देखूं तो ये आ जाएगा x square plus forty five x minus two into two four, four into two eight, eight into five is forty, तो माइनस फोर्टी एक्स और minus eighteen hundred which is equals to zero. ये मिडिल टर्म स्प्लिट कर दी मैंने। अब यहाँ पे इन दोनों में से कॉमन आ रहा है x, तो ये आ गया x, तो अंदर बचा x प्लस फोर्टी फाइव, और इन दोनों में मैं माइनस, ठीक है, फोर्टी बाहर ले लेता हूँ, तो ये अंदर बचेगा again x plus forty five which is equals to zero. एक फैक्टर आया इसका x माइनस फोर्टी और दूसरा फैक्टर आया है इसका x plus forty five which is equals to zero. तो x की वैल्यू अगर हर एक फैक्टर को इक्वल टू जीरो किया जाए तो x की वैल्यू या तो फोर्टी आ रही है या x की वैल्यू माइनस फोर्टी फाइव आ रही है। ये चीज क्लियर है। अब क्योंकि स्पीड नेगेटिव नहीं हो सकती तो मुझे पॉजिटिव वैल्यू लेके सॉल्व करना है, तो मैं यहाँ पर एक स्टेटमेंट दूंगा, therefore, therefore speed of train, speed of train was कितनी होगी, वो होगी फोर्टी किलोमीटर पर आवर। ये स्पीड हमने इनिशियल में रखी थी और इसी के बारे में बात हो रही है। तो इस प्रकार के सवाल मुझे लगता है डेफिनेटली इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, अच्छे सवाल है। चलिए मूव करते हैं यहाँ पर हम नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी टू में भी एक और पार्ट भी है। तो हमने जो पीछे देखा था वो थर्टी टू का फर्स्ट, मतलब इसमें और पार्ट है, मतलब यहाँ तो ये करिए ट्रेन वाला क्वेश्चन या एक अपस्ट्रीम डाउनस्ट्रीम वाला क्वेश्चन है। तो यहाँ पर आपको ये थर्टी टू में दो सब पार्ट्स दिए हुए हैं। चलिए थर्टी टू का सेकेंड सब पार्ट देखते हैं क्या कह रहा है। A motor boat whose speed is eighteen kilometre per hour. एक मोटर बोट है जिसकी स्पीड क्या है, एटीन किलोमीटर पर आवर है, किसके अंदर, स्टिल वाटर के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए रुके हुए पानी में मोटर बोट अगर चलती है, पानी रुका हुआ है, पानी मूव नहीं कर रहा है, उसमें अगर मोटर बोट की चलाता हूं तो मोटर बोट की जो स्पीड है, ठीक है, स्पीड ऑफ मोटर बोट आपको दी है, स्पीड ऑफ मोटर बोट In still water, रुके हुए पानी में, ये जरूर लिख कर आइएगा, इन स्टिल वाटर। और ये स्पीड क्या है, तो ये स्पीड इन्होंने बोली है 18 kilometre per hour, 18 kilometre per hour. Done, ये हमारा पहला पॉइंट दिया है। Takes 1 hour more to go 24 kilometer upstream than to return downstream to the same spot. वो कह रहा है अगर हम ये नोटिस करें कि रुके हुए पानी में जो मोटर बोट की स्पीड है वो अगर 18 किलोमीटर पर आवर है और ये मोटर बोट अगर पानी को मैं आ, मतलब किसी एक डायरेक्शन में फ्लो करना चालू करूं तो अगर वो मोटर बोट इस पानी के उल्टे डायरेक्शन में चलती, पानी मान लीजिए इस डायरेक्शन में जा रहा है, पानी मान लीजिए इस डायरेक्शन में बह रहा है और मोटर बोट को अगर मैं उसके अपोजिट डायरेक्शन में मूव करता हूं तो इस केस में हम इसको बोलेंगे अपस्ट्रीम। मोटर बोट कहाँ जा रही है? मोटर बोट अपस्ट्रीम में जा रही है। तो ये कह रहा है कि अपस्ट्रीम जाने के लिए एक घंटा ज़्यादा लगता है, 24 किलोमीटर फिक्स डिस्टेंस है, मतलब मुझे ए से बी दो पॉइंट्स को कवर करना है और पानी अगर इस डायरेक्शन में बह रहा है तो मोटर बोट अगर अपस्ट्रीम जाती है तो उसको एक घंटा ज़्यादा लगेगा, ठीक है, एज कंपेयर टू जब वो वापस ए से बी पे आती है, मतलब पानी के ही डायरेक्शन में अगर आएगी, अभी पानी रुका हुआ है, अगर पानी बह रहा होता, ठीक है, वो दो केस आपको दिए हुए हैं। तो यहाँ पर अगर मैं इसको लिखूं तो आपको लिख के समझाता हूँ, आप देखिएगा, क्योंकि यहाँ पर हमें जो सेकंड स्टेटमेंट बोला है कि डिस्टेंस फिक्स है, distance to be covered, distance to be covered, और ये डिस्टेंस कितना दिया है, तो ये डिस्टेंस आपको दिया है 24 किलोमीटर का। Done. Then to return downstream to the same spot, find the speed of the stream. आप स्ट्रीम की स्पीड बताइए क्या होगी। तो यहाँ पे one hour more to go 24 kilometre upstream than to return downstream. तो यहाँ पे अगर मैं बोल दूं कि जो समय, समय की बात की गई है एक घंटा, तो टाइम की अगर मैं बात करूं तो अभी पीछे हमने नोटिस किया था कि ये होता है डिस्टेंस अपॉन स्पीड। डन। तो अगर मैं अपस्ट्रीम की बात करूं और डाउनस्ट्रीम की बात करूं तो देखिए डाउनस्ट्रीम में जो स्पीड होगी, डाउनस्ट्रीम में मैं कहूँगा टाइम टेकन, यहाँ पर अगर हम लिखें time taken downstream, downstream word का मतलब है पानी के साथ आना, मतलब पानी भी इस डायरेक्शन में, बोट भी इस डायरेक्शन में। तो इस केस में हम कहेंगे time taken downstream is, distance तो फिक्स है, डिस्टेंस हमें कितना दिया हुआ है वो 24 है, और जो स्पीड होगी, ठीक है, स्पीड 18 किलोमीटर पर आवर है, तो जब डाउनस्ट्रीम चीज आएगी तो ये प्लस एक्स, अब ये x क्या है, तो x बेसिकली डाउनस्ट्रीम आने की स्पीड है, मतलब मोटर बोट की जो स्पीड है, पानी की स्पीड, ठीक है। इन्होंने जो पूछा है find the speed of stream, तो मैं कहूँगा let the speed of the stream be x kilometre per hour, ठीक है। तो पानी भी बह रहा है, डाउनस्ट्रीम भी बोट आ रही है, और यहाँ पे मैं कहूँगा time taken, time taken upstream, upstream जाने के लिए कितना समय लग रहा है, तो 24 घंटे, मतलब सॉरी 24 किलोमीटर का डिस्टेंस यहाँ पर टाइम टेकन अपस्ट्रीम। तो अपस्ट्रीम के लिए हम कहेंगे कि मोटर बोट की जो स्पीड है 18 किलोमीटर आवर, वो ज़्यादा होगी, ठीक है, वो ज़्यादा होगी 18 एज कंपेयर टू पानी की स्पीड से। तो ये दो जो आपका आया है, इन दोनों का जो डिफरेंस इन्होंने बोला है वन आवर ज़्यादा लग रहे हैं, एक घंटा ज़्यादा लग रहा है to go 24 kilometre upstream. Upstream जाने के लिए एक घंटा ज़्यादा लग रहा है, तो अपस्ट्रीम जाने के लिए एक घंटा ज़्यादा लग रहा है। इसका मतलब यहाँ पर हम बोल सकते हैं कि अगर दोनों टाइम्स को नोटिस किया जाए तो 24 अपॉन 18 प्लस एक्स, ठीक है, और यहाँ पर ये हो जाएगा minus twenty four upon eighteen minus x is equals to one. ये आपकी एक इक्वेशन फॉर्म करके यहाँ पर आएगी। देखिएगा इसको कैसे सॉल्व करना है, एलसीएम ले लेते हैं। अब एलसीएम की ज़रूरत है यहाँ पर, तो ये हो जाएगा 18 प्लस एक्स, तो 18 प्लस एक्स और 18 minus x which is equals to one, ठीक है। और ऊपर क्या होगा, तो ये हो जाएगा 24 bracket 18 minus x minus 24, यहाँ पे आ जाएगा 18 प्लस एक्स। चलिए इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो 24 मल्टीप्लाइड विथ 18, तो यहाँ पे रफ वर्क में मैं यूज़ कर लेता हूँ, 24 मल्टीप्लाइड विथ 18 इज व्हाट, तो 4 into eight is 32, 2 into eight is 16, that means 19 cross 1 into 4, 1 into 2, तो ये आ जाएगा 2 13, 13 का 3 कैरी 1, 432। तो ये आ गया 432 minus twenty four x minus four thirty two और माइनस ट्वेंटी फोर एक्स, ऊपर के ब्रैकेट्स ओपन कर दिए, अपॉन नीचे का भी मैं ब्रैकेट ओपन नहीं कर रहा, तो 18 plus x and 18 minus x is equals to 1, यही होगा। तो यहाँ पर आप नोटिस करिएगा 432 और माइनस 432 कैंसिल आउट हो जाएगा, minus twenty four x minus twenty four x, एक शीट ले लेते हैं, तो यहाँ पर minus twenty four x minus twenty four x is minus forty eight माइनस फोर्टी एट एक्स ये आपके न्यूमरेटर में बचेगा। और अगर मैं नीचे आ जाऊं तो माइनस फोर्टी एट एक्स तो ऊपर हो गया, नीचे में आप देखिए ये आइडेंटिटी है a plus b a minus b, तो that means eighteen square minus x square ये नीचे आएगा, तो नीचे आएगा eighteen square minus x square which is equals to one. इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो minus forty eight x is equals to eighteen square minus x square, और एटीन का अगर आप स्क्वायर देखें तो यहाँ पे ये थ्री हंड्रेड एंड समथिंग आएगा, eight into eight is sixty four, ठीक है, तो ये six, eight one times is eight, nine ten, तो fourteen cross one into eight, one into one is one, four, आठ और चार बारह, बारह का दो कैरी वन, तीन सौ चौबीस, तो ये आ जाएगा minus forty eight x is equals to तीन सौ चौबीस माइनस एक्स स्क्वायर। डन। यहाँ से हम कह सकते हैं कि एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन फॉर्म होगी और वो है x square minus forty eight x, ठीक है, और ये भी वैल्यू इधर आएगी तो ये आ जाएगी माइनस तीन सौ चौबीस इक्वल टू ज़ीरो। ये हमारी इक्वेशन फॉर्म हो गई, ठीक है। मिडिल टर्म स्प्लिट लगाइए और x की वैल्यू निकालिए, सिंपल। चलिए देख लेते हैं, 324 के अगर हम फैक्टर निकालें तो यहाँ पे two one times is two, two six times is twelve and two two times is four. Again two eight times is sixteen and two one times is two, ठीक है। और यहाँ पर अगर हम इसको थ्री से करें तो three two times is six, three seven times is twenty one, तो two into two four, four into three is twelve, twelve and twenty seven अगर हम देखें तो ट्वेंटी सेवन एंड प्लस ट्वेल्व, तो ये तो नहीं हो रहा है, ठीक है। फोर प्लस एट्टी वन भी नहीं है, एट्टी वन माइनस फोर भी नहीं है, तो टू इंटू टू फोर, ठीक है, तो एट्टी वन माइनस फोर भी फोर्टी एट नहीं आ रहा है। चलिए ये हो जाएगा सेवन एट नाइन और थर्टी नाइन, ठीक है, मुझे फोर्टी एट चाहिए। थोड़ा सा और आगे सॉल्व करके देखते हैं, तो ट्वेंटी सेवन अगर मैं सॉल्व करूँ तो three nine times is twenty seven और थ्री थ्री टाइम्स इज नाइन और थ्री वन टाइम्स इज थ्री। अभी बहुत सारे यहाँ पे ग्रुपिंग हो सकती है। देखो मुझे कुल मिला के ना यहाँ पे मिडिल टर्म स्प्लिट करना है, तो मिडिल टर्म स्प्लिट करने के लिए अगर मैं देखूँ तो टू को मल्टीप्लाई करूँगा अगर वन सिक्सटी टू के साथ तो थ्री ट्वेंटी फोर आ रहा है, ठीक है, लेकिन फोर्टी एट नहीं आ रहा। तो फोर से अगर मैं मल्टीप्लाई करूँगा तो फोर मल्टीप्लाइड विथ एट्टी वन, ये भी हमें नहीं दे रहा है, ठीक है। Two into two four, four into three is twelve, twelve से अगर मैंने मल्टीप्लाई किया ट्वेंटी सेवन को, ठीक है, तब भी हमारी वैल्यू फोर्टी एट नहीं आ रही है। Two into two four, four into three twelve, twelve और थ्री इंटू थ्री नाइन और two into two four, nine into nine into four is thirty six, तो thirty six is multiplied with nine, thirty six multiplied with nine, ये भी हमें 324 देगा। तो 36 प्लस 9 कितना होता है, तो यहाँ पे मैं देखूँ तो ये 45 होता है, मुझे 48 चाहिए। 48 के लिए हम बोल सकते हैं कि यहाँ पर मिडिल टर्म स्प्लिट में ये माइनस है, ये भी माइनस है। एक काम करें, 10th क्लास में तो है ही हम, तो हम क्यों ना आ, उससे सॉल्व कर लें, किससे, क्वाड्रेटिक फार्मूला से। तो डिस्क्रिमिनेंट अगर मैं निकालूं तो ये आ जाएगा b square minus four A C, ठीक है। बी स्क्वायर का मतलब है माइनस फोर्टी एट का स्क्वायर मतलब forty eight square minus four multiplied with one multiplied with तीन सौ चौबीस, ठीक है, माइनस तीन सौ चौबीस। तो फोर्टी एट का स्क्वायर यहाँ पर वैल्यू आपको क्या देगा, चलिए इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो इसमें से कुछ कॉमन भी नहीं आ रहा है, इसी तरीके से कर लेते हैं। तो ये आ जाएगा आपका 48 का स्क्वायर, 48 का square is eight into eight is sixty four, six, four into eight is thirty two plus six is thirty eight, cross four into eight is four into eight is thirty two, two three common, four into four is sixteen और ये नाइन, चार आठ नौ दस, दस का ज़ीरो कैरी वन, दस और तीन तेरह और तेरह का तीन कैरी वन, टू थ्री ज़ीरो फोर। तो two three zero four added with four into four is sixteen, क्योंकि यहाँ पे ये माइनस में है तीन सौ चौबीस, ठीक है। तो माइनस इंटू माइनस प्लस हो जाएगा, four into four is sixteen, carry one, आठ और नौ, फोर इंटू थ्री इज ट्वेल्व, और इसको ऐड किया तो दस और चार छः, तो यहाँ पे ये आपकी वैल्यू कितनी निकल के आई, यहाँ पे चार और छः दस, दस का ज़ीरो कैरी वन, दस, दस का ज़ीरो कैरी वन, तीन और दो पाँच और छः और ये तीन, छत्तीस सौ डिस्क्रिमिनेंट निकल के आया, ठीक है। और अगर आपको यहाँ पे x निकालना है तो ये होता है b square, sorry minus b plus minus, तो minus b plus minus root of d upon two a, done. तो यहाँ पे माइनस बी की वैल्यू अगर मैं देखूँ तो ये है forty eight plus minus discriminant of d is sixty, ठीक है, अपॉन टू। तो यहाँ पे x की एक वैल्यू आ जाएगी forty eight plus sixty upon two, और x की दूसरी वैल्यू यहाँ पर आएगी forty eight minus sixty upon two, ठीक है। तो ये नेगेटिव आंसर आएगा, ये हम ऑप्शन नहीं लेंगे, इसको हम सॉल्व करेंगे। ये हुआ आठ, एक सौ आठ बाय दो, तो two five times is ten and two four times is eight, fifty four आएगी x की वैल्यू। तो ये हमारे x की वैल्यू आई है। दैट मीन्स अगर मैं पीछे जाता हूँ तो यहाँ पे जो हमने x लिया था वो x, वो हमने लिया था the speed of the stream, मैंने बताया था आपको the speed of the stream यहाँ पे जो आपकी निकल के आई है वो निकल के आई है 54 किलोमीटर पर आवर, ठीक है। तो 54 किलोमीटर पर आवर यहाँ पे जो है ये आपकी स्पीड निकल के आई है। डन, किसकी, बहते हुए पानी की, ठीक है, जब पानी बह रहा है तो the speed of the stream is 54 kilometre per hour. 54 kilometre per hour ये पानी की स्पीड है। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट आगे की तरफ। क्वेश्चन नंबर 33 को उठा लेते हैं। Prove that if a line is drawn parallel to one side of a triangle to intersect the other two sides in distinct points, the other two sides are divided in the same ratio. In triangle PQR, S and T are points on PQ and PR respectively. Prove that PQR is an isosceles triangle. अब देखो ये क्वेश्चन अलग है, ये क्वेश्चन अलग है, तो मेरे ख्याल से यहाँ कुछ मिसिंग है, यहाँ पे और पार्ट होना चाहिए था। पहले तो आप और लगा लो, क्वेश्चन नंबर 33 में और पार्ट लगा दिया, ठीक है। अब वो वाला पार्ट मुझे अलग सॉल्व करना है, ये वाला पार्ट मुझे अलग सॉल्व करना है। पहले मैं ऊपर वाला पार्ट सॉल्व कर रहा हूँ। Prove that if a line is drawn parallel to one side of a triangle, तो ये कह रहा है अगर कोई ट्रायंगल में मैं एक ऐसी लाइन बनाता हूं कि वो किसी थर्ड साइड के पैरेलल है, ठीक है, तो ये लाइन थर्ड साइड के पैरेलल है और इस तरीके से बनाऊं कि to intersect the other two sides in distinct points, ये पॉइंट जो है ये यहां पर अदर दो साइड्स पे पॉइंट हमें मिले। तो ये बोल रहा है कि एक ट्रायंगल है ए बी सी और पी क्यू यहाँ पे दो डिस्टिंक्ट पॉइंट्स हैं। The other two sides are divided in the same ratio. आप ये प्रूव करिए, prove that if a line is drawn parallel to one side of a triangle to intersect the other two sides in distinct points, the other two sides are divided in the same ratio. देखिए इजी क्वेश्चन है, दो मार्क्स तीन मार्क्स में डेफिनेटली इस तरह के सवाल हमें देखने को मिलते हैं। यहाँ पे ये हमें बोल रहा है आपको एक triangle A B C given है, इसके अंदर पी क्यू जो है वो पैरेलल दी है बी सी के, बहुत क्लियर व्यू दिया उन्होंने, ठीक है। अब हमें क्या शो करना है, टू शो, हमें ये शो करना है कि जो रेशियो है the other two sides are divided in the same ratio, that means AP upon PB अगर आप करते हैं तो ये इक्वल आएगा AQ upon QC के। ये हमें प्रूफ करना है। तो ये प्रूफ करने के लिए हम एक काम करते हैं, क्योंकि हमें PQ BC के पैरेलल दी है तो हम दो ट्रायंगल्स ले लेते हैं। इन ट्रायंगल APQ और दूसरा ट्रायंगल मैं ले रहा हूं ट्रायंगल ABC, इन दोनों ट्रायंगल्स की अगर मैं बात करूं तो इसके अंदर जो एंगल APQ है वो इक्वल है एंगल ABC के। ऐसा मैंने क्यों बोला? क्योंकि PQ BC के पैरेलल है तो करस्पॉन्डिंग एंगल्स इक्वल होंगे। रीजन मैं दे देता हूं, करस्पॉन्डिंग एंगल्स।
Similarly A Q P, angle A Q P is equals to angle A C B, ये होगा। अगेन रीजन वही सेम है, करस्पॉन्डिंग एंगल्स, ठीक है, तो ये दोनों एंगल भी सेम होंगे। अच्छा, मैं ये भी बोल सकता हूं दोनों ट्रायंगल्स देख के कि एंगल ए जो है ये दोनों ट्रायंगल्स के लिए कॉमन एंगल है, तो angle P A Q is equals to angle B A C, ये कॉमन पार्ट है, ये कॉमन एंगल है। डन। तो यहाँ पर हम एक काम करते हैं कि क्यों ना हम इन दोनों ट्रायंगल्स को सिमिलर बोल दें। Therefore triangle A P Q is similar to triangle A B C. Done. ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर है और क्राइटेरियन हमने यूज किया है triple A criterion, triple A similarity criterion हम यूज कर सकते हैं। तो इस क्राइटेरियन के कारण मैंने दोनों ट्रायंगल्स को सिमिलर बोल दिया। अगर दोनों ट्रायंगल सिमिलर हैं तो मैं बोल सकता हूं A B upon A P, यहां पे देखो रेशियो बनता है, A B upon A P is equals to A C upon A Q, यही बनेगा। और पूरा जो ए बी है वो दो चीजों के जुड़ने से बना है, A P plus P B, A P plus P B upon A P which is equals to A C में मैं बोल सकता हूं ये दो पार्ट से जुड़ के बना A Q plus Q C upon upon A Q, ठीक है। अब यहां पे तुम इनको अलग अलग करो, अगर अलग अलग करेंगे तो यहां पे जो रेशियो बनेगा वो बनेगा A P upon A P plus P B upon A P, P B upon A P which is equals to A Q upon A Q plus Q C upon A Q, यही बनेगा। और यहां पे आप नोटिस करेंगे A P upon A P is one, तो ये आपका आ गया one plus P B upon A P is equals to one plus Q C upon A Q, और यही हमें प्रूफ करना था। दोनों साइड पे वन कैंसिल आउट हो जाएगा और रेशियो हमें बनेगा P B upon A P. आप नोटिस कर रहे हैं P B upon A P is equals to Q C upon A Q, same ratio में डिवाइड हो गया, Q C upon A Q same ratio आ रहा है, sides are divided in the same ratio. ये आपको प्रूफ करना था जो आपने 33 का फर्स्ट पार्ट सॉल्व कर दिया। तो मैंने आपको बताया यहाँ पे और लगा लीजिएगा फिर सॉल्व करिएगा, ठीक है।
यहां पे है in triangle P Q R. अब ये सवाल अलग है, ठीक है, इस क्वेश्चन को देख लेते हैं। तो ये बोल रहा है in triangle P Q R, ये एक ट्राइंगल है, इस ट्राइंगल पी क्यू आर के अंदर, ठीक है, ये ट्राइंगल है P Q R. In triangle P Q R S and T are points on P Q and P R. तो P Q and P R पे एक पॉइंट है एस और एक पॉइंट है T. Done. P S upon S Q, तो यहां पे हमें क्या बोल रहा है, P S upon P S upon S Q, तो P S upon S Q is equals to P T upon T R. देखिएगा P T upon T R and angle P S T is equals to P R Q. Angle P S T, angle P S T, तो इन दोनों को ज्वाइन कर लेते हैं। तो एंगल पी एस टी और क्या हमें गिवन है, angle P S T is equals to angle P R Q, मतलब इस एंगल के इक्वल है। देखिए ये क्वेश्चन थोड़ा सा अलग है, ठीक है, हमें ये भी गिवन है। आपको प्रूफ क्या करना है, P Q R is an isosceles triangle, ठीक है। तो यहां पे मैं लिख देता हूं to show that triangle P R Q या P Q R is isosceles, ये हमें प्रूफ करना है और ये दो स्टेटमेंट हमें गिवन है। चलिए क्वेश्चन को शुरुआत करते हैं, सॉल्व करते हैं। तो क्योंकि हमें ये गिवन है, अगर मैं क्वेश्चन आपको दोबारा दिखाऊं तो इसके अंदर बोला in triangle P Q R S and T are points on P Q and P R respectively, और हमें साइड्स का रेशियो दिया है। अभी मैंने पीछे एक थ्योरम का प्रूफ किया है कि अगर साइड सेम रेशियो में डिवाइडेड है तो यहां पर हम कहेंगे एस टी पैरेलल है क्यू आर के, ठीक है, तो एस टी क्यू आर के पैरेलल है। Since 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 P S upon S Q is equals to P T upon T R, therefore S T is parallel, S T is parallel to Q R. ये चीज अगर समझ आ रही है तो हम यहाँ पे कह सकते हैं angle P S T, angle P S T is equals to angle P Q R. Corresponding angles, reason क्या है, तो करस्पॉन्डिंग एंगल्स, डन, ये आपने रीजन दिया। चलिए तो इस एंगल को आपने इस एंगल के इक्वल बोल दिया। अभी ऑलरेडी गिवन था, as given angle P S T also given, also angle P S T is equals to angle what, तो एंगल पी आर क्यू ये हमें गिवन है, तो इन दोनों के कारण, ठीक है, मैं ये बोल सकता हूँ एंगल पी एस टी इसके इक्वल है, एंगल पी एस टी इसके इक्वल है, तो ये दोनों भी इक्वल है। तो angle P Q R is equals to angle P R Q. आप देखिए ये एंगल, ये एंगल मैंने इक्वल बोल दिया। तो इस ट्रायंगल पी क्यू आर के अंदर दोनों अगर बेस एंगल इक्वल हैं, therefore in triangle P Q R हम कहेंगे PQ is equals to PR. Opposite sides equal होंगी अगर बेस एंगल इक्वल है तो ये ट्रायंगल आइसोसेलेस है। Therefore triangle PQR is isosceles triangle. मैं पूरी उम्मीद करता हूं आपको यहां तक चीजें बहुत अच्छे से समझ आई होंगी। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, वो है क्वेश्चन नंबर 34 जो कि चैप्टर मेंसुरेशन से आपके सामने। A medicine capsule is in the shape of a cylinder. एक मेडिसिन की कैप्सूल है जिसका शेप कैसा है, तो वो सिलेंडर टाइप का शेप है, ठीक है, आप नोटिस करिएगा सिलेंडर टाइप का शेप है। Is in the shape of a cylinder with two hemispheres stuck at each its ends. ये हेमिस्फीयर का पार्ट है, ये हेमिस्फीयर का पार्ट है। तो अगर आप नोटिस करें तो आपको ये कैप्सूल तीन टुकड़ों में नजर आ रही है, ठीक है। वो तीन टुकड़े, सेंटर में सिलेंडर है, एंड्स पे हेमिस्फीयर है, ऐसा इस क्वेश्चन में बोला गया है। The length of the entire capsule is 14 mm and the diameter of the capsule is 5 mm. जो पूरा डायमीटर है वो 5 mm है। इसका मतलब यहां अगर सेंटर है तो यहां से लेके यहां तक की जो दूरी है, ये जो दूरी है, ठीक है, मैं एक रेड पेन का यूज कर लेता हूं, मैं बोलूंगा ये जो दूरी है ये 2.5 होगी क्योंकि पूरा डायमीटर 5 है, तो ये रेडियस होगा हेमिस्फीयर का। हेमिस्फीयर का रेडियस जो निकल के आएगा, मतलब यहां से लेके यहां तक की जो दूरी निकल के आएगी ये 2.5 निकल के आएगी, 2.5 mm। डन। अगेन यहां से लेके यहां तक की जो दूरी है, ये दूरी अगेन कितनी आ रही है, तो ये दूरी हमारी आ रही है 2.5 mm, ठीक है। तो ये दूरी आ गई, ये दूरी आ गई, डन। पूरा था 14, 14 में से सिलेंडर अगर आप देखें तो सिलेंडर यहां से लेके यहां तक सिलेंडर की हाइट है, सिलेंडर की लेंथ है, ठीक है। 14 में से अगर मैं 5 हटा दूं तो 14 में से 4 गया 10, 10 में से 1 गया 9, तो ये 9 mm आएगा।
मतलब कैप्सूल क्योंकि तीन पार्ट से जुड़ के बना है तो यहाँ पे इस तरीके से हमने इसके सारे डायमेंशन निकाल लिए। The length of the entire capsule is 14 mm and the diameter of the capsule is 5 mm. Find its surface area. पूरे कैप्सूल का सरफेस एरिया बताइए। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं कि सरफेस एरिया की अगर बात हो रही है तो सरफेस एरिया तीन पार्ट्स का सरफेस एरिया, मतलब इसका सी एस ए, इसका सी एस ए और इसका सी एस ए जब आपस में ऐड होगा तो सरफेस एरिया ऑफ कैप्सूल आएगा। ठीक है, तो यहाँ पे लिख देते हैं सरफेस एरिया ऑफ कैप्सूल, और ये सरफेस एरिया यहाँ पर निकल के क्या आएगा, तो ये आ जाएगा C S A of hemisphere, C S A of hemisphere added with C S A of cylinder is added with C S A of again hemisphere. Done, ये आपका आ गया। <coughs> चलिए मूव करते हैं आगे। तो C S A of hemisphere का फॉर्मूला क्या है? C S A of hemisphere का फॉर्मूला है टू पाई आर स्क्वायर। तो मैं कहूँगा यहाँ पर ये आ जाएगा टू पाई आर स्क्वायर, दूसरे वाले हेमिस्फेयर में भी फॉर्मूला लगेगा टू पाई आर स्क्वायर, और सिलेंडर का सी एस ए है टू पाई आर एच, तो टू पाई आर एच इस फॉर्मूले को मुझे लगाना है। इनमें से सब में से अगर मैं टू पाई आर को कॉमन निकाल लूं, ये आ गया बाहर, तो अंदर बचेगा R plus R plus H. ठीक है, यहां पे अगर आप वैल्यू डालें तो two multiplied with twenty two by seven multiplied with two point five, मतलब twenty five upon ten, radius two point five ही चल रहा है, तो रेडियस टू पॉइंट फाइव मतलब ट्वेंटी फाइव अपॉन टेन, और ब्रैकेट के अंदर आर प्लस आर होता है two R, that means two multiplied with again twenty five by ten, ठीक है, प्लस एच, एच मतलब height of the cylinder, two pi R H में हाइट जो है वो सिलेंडर की हाइट है एच, तो एच यहाँ पे निकल के आएगा नाइन, तो ये आया नाइन। ठीक है, इसको सॉल्व कर दीजिए, पूरे कैप्सूल का सरफेस एरिया आ जाएगा। ये आ जाएगा आपका, देखिएगा, तो two into twenty two is forty four, तो मैं कहूँगा two into three point one four कर दें, ट्वेंटी टू बाई सेवन की जगह पे मैं थ्री पॉइंट वन फोर ले लेता हूँ, ज़्यादा आसान हो जाएगा। तो ये हो जाएगा two multiplied with three point one four, ठीक है, और डेसिमल हटाया तो नीचे हंड्रेड हो गया, तो ये डेसिमल रिमूव कर दीजिए, डेसिमल रिमूव कर दीजिए। अब मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो two into four is eight, two into one is two, two into three is six, multiplied with twenty five upon thousand, Hundred multiplied with ten, bracket के अंदर आ जाएगा two five times five five times, तो फाइव प्लस नाइन, ठीक है, ये हो जाएगा फोर्टीन। तो सॉल्व कर लेते हैं, इसको सॉल्व करते हैं एक शीट में, अलग शीट ले लेते हैं। तो यहाँ पे आप लिख दीजिए surface area of capsule, surface area of capsule is equals to कितना आएगा, तो ये आएगा six twenty eight into twenty five, तो six twenty eight, six twenty eight into twenty five, तो ये आ जाएगा five into four is twenty, five into four is sorry five into eight is forty, four two into five is ten plus four is fourteen, five into six is thirty और ये thirty one cross two into eight is sixteen, carry one, four and five और टू इंटू सिक्स इज ट्वेल्व। तो ये आ जाएगा ज़ीरो, दस, दस का ज़ीरो, कैरी वन, छः और सात और तीन और दो पाँच और एक, तो ये आ जाएगा आपका one five seven double zero, ठीक है। और इसके नीचे यहाँ पर था कितना, थाउजेंड, तो थाउजेंड से दो ज़ीरो हटा दीजिए, तो यहाँ पे अगर मैं थाउजेंड में से दो ज़ीरो हटा दूंगा तो one fifty seven upon ten आएगा, one fifty seven upon ten बचा, और ब्रैकेट में यहाँ पे मल्टीप्लाई होगा आपका फाइव प्लस नाइन मतलब फोर्टीन, तो ये फोर्टीन यहाँ पे मल्टीप्लाई हो जाएगा। डन। इसको आप और सॉल्व कर लीजिए तो one fifty seven into fourteen, four into seven is twenty eight, two carry, four into five is twenty plus two is twenty two और six cross one into seven, one into five, one into one, आठ सात आठ नौ पाँच पाँच दस ग्यारह और ये टू वन नाइन एट, तो ये आ जाएगा टू वन नाइन पॉइंट एट, ठीक है। अब पूरा आप देख लीजिए यूनिट क्या चल रहा है, तो सरफेस एरिया आपने निकाला है तो यूनिट्स का स्क्वायर आएगा, मतलब यहाँ पर पूरी यूनिट्स एमएम में चल रही थी तो सरफेस एरिया भी एमएम स्क्वायर आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये आपका आ जाएगा एमएम स्क्वायर। इस प्रकार से आपको इस सवाल को करना था सॉल्व, जो कि हमने कर लिया। चलिए मूव करते हैं, इसका एक और सेकंड पार्ट है, मतलब और पार्ट है इसका। तो 34 में और पार्ट में गुलाब जामुन वाला क्वेश्चन दिया हुआ है, और ये क्वेश्चन भी एक अच्छा सवाल है, 10th क्लास के लेवल पे इस तरह का सवाल आना चाहिए। चलिए क्वेश्चन रीड कर लेते हैं। देखिए बड़ा सिंपल सा सवाल है, पढ़ते हैं क्या बोला है। A gulab jamun contains sugar syrup up to about 30% of its volume. तो यहाँ पे देखो ये क्या बोल रहा है, एक कंटेनर में गुलाब जामुन है और इन गुलाब जामुन में जो सिरप है, मतलब जो चाशनी है, वो टोटल वॉल्यूम का 30% है। तो a gulab jamun contain sugar syrup up to about 30% of its volume.
अच्छा, उसके खुद के वॉल्यूम का, एक गुलाब जामुन का जो खुद का वॉल्यूम है उसका 30% उसके अंदर सिरप भी है, ठीक है। तो ये खुद बोल रहा है find the approximately how much syrup would be found in 45 gulab jamun each shaped like a cylinder with two hemispherical ends. Figure वही है जो अभी पिछले क्वेश्चन में किया था। ये बोल रहा है हर गुलाब जामुन देखने में इस टाइप का है, ठीक है। अब इस तरह के गुलाब जामुन में जो खुद का वॉल्यूम है उसका 30% सिरप भरा हुआ है। ऐसे 45 गुलाब जामुन है इस कंटेनर के अंदर। तो इसके बारे में ये बोल रहा है कि with two hemispherical ends with length 5 centimetre and diameter 2.8 centimetre. Hemisphere का जो लेंथ दिया है, ठीक है, मतलब हेमिस्फीयर का जो डाया दिया है वो दिया है 2.8 सेंटीमीटर, पहली चीज। और इस गुलाब जामुन की जो लेंथ दी है, टोटल लेंथ, वो टोटल लेंथ मुझे इन्होंने दी है कितनी, 5 सेंटीमीटर। अब ऐसे 45 गुलाब जामुन है, तो सबसे पहले तो एक काम करते हैं, एक गुलाब जामुन का वॉल्यूम फाइंड करते हैं। तो इसके लिए अगर मैं पेन का कलर चेंज करके यहाँ पे आपको ये दिखाऊं कि ये हेमिस्फीयर है, ये हेमिस्फीयर है, इसको ऐसे इमेजिन करना है, तो रेडियस इसका हो जाएगा यहाँ से लेके यहाँ तक का जो रेडियस है वो हो जाएगा 1.4, और इधर से लेके इधर तक का जो रेडियस है वो भी होगा 1.4। इसका मतलब जो सिलेंडर की लेंथ निकल के आएगी, ठीक है, वो 5 में से 1.4 और 1.4 मतलब 2.8 हटा दो, तो 5 में से अगर मैं 2.8 माइनस करता हूं तो आप देखिएगा 5.0 में से अगर आप 2.8 माइनस करते हैं तो ये आ जाएगा 0.2, और 4 में से 2 गए 2, 2.2। तो गुलाब जामुन में 2.2 सेंटीमीटर का सिलेंडर है और जो रेडियस है वो रेडियस है आपका 1.4 सेंटीमीटर का। इन्होंने वर्ड डायामीटर बोला है तो यहाँ से मैंने रेडियस निकाला है। क्लियर? चलिए सॉल्व कर लेते हैं इसका। तो वॉल्यूम कितना निकल के आएगा देखिएगा। तो volume of one gulab jamun is equals to volume of the cylinder, that is pi r square h added with volume of two hemispheres with same radius, that means 2 multiplied with एक हेमिस्फीयर का वॉल्यूम होता है two by three pi r cube, यही होता है। तो ये फॉर्मूला मैं यूज करने वाला हूं एक गुलाब जामुन का वॉल्यूम निकालने के लिए। तो यहां से अगर मैं देखूं तो ये हो जाएगा pi r square h plus four by three pi r cube, यही होगा। इसमें से कॉमन ले लीजिए, बाहर पाई कर दीजिए, आर का स्क्वायर बाहर कर दीजिए, ब्रैकेट में बचेगा height of the cylinder added with four by three r.
इसको आपको सॉल्व करना है, एक गुलाब जामुन का वॉल्यूम निकल के आएगा। अभी 30% वाले केस का क्या करना है वो हम बाद में डिस्कस करेंगे, अभी तो मैं एक गुलाब जामुन का वॉल्यूम निकाल रहा हूँ, ठीक है। तो ये निकालने के लिए हम एक काम करते हैं, एक शीट ले लेते हैं। तो यहाँ पर 22 by 7, 22 by 7 are का स्क्वायर, पीछे क्या था, आर का स्क्वायर, रेडियस था 1.4, 1.4 का स्क्वायर, दैट मीन्स ये आ जाएगा 14 by 10 and 14 by 10, bracket के अंदर हाइट, हाइट एच, तो ये थी 2.2, 2.2 प्लस 2.2 प्लस 4 by 3 into R, R again यहाँ पे हम देखें रेडियस इज 1.4, तो ये हो जाएगा 14 बाई 10। डन। इसको सॉल्व करिए, एक गुलाब जामुन का वॉल्यूम आएगा। 45 गुलाब जामुन है, कितने गुलाब जामुन है, 45 गुलाब जामुन है, देख लें, यस 45 गुलाब जामुन है। दैट मीन्स यहाँ पे जो वॉल्यूम हमें मिलेगा वो 45 गुलाब जामुन का मिलेगा। डन। अच्छा, ये हमारे पास आ गया है, ठीक है। हमें इसको अब सॉल्व करना है। तो इसको सॉल्व करने के लिए एक काम करते हैं, 7 के टेबल में 45 तो नहीं आता है, सेवन, आ, सिक्स टाइम्स इज 42। तो यहाँ पर अगर मैं इसको थोड़ा बहुत मल्टीप्लाई करके देखूँ तो ये आ जाएगा 45 मल्टीप्लाइड विथ 22 बाई 7 को, क्योंकि 7, हाँ 7 यहाँ पे 14 को काट पा रहा है 2 टाइम्स, ठीक है, और 2 क्योंकि 10 को काट पा रहा है 5 टाइम्स, और 5 क्योंकि 45 को काट पा रहा है 9 टाइम्स, तो मैं ये बोल सकता हूँ कि मेरे पास अब जो बच के आएगा बाहर ब्रैकेट के वो है 9 into twenty two multiplied with 14 upon 10 multiplied with bracket के अंदर आ जाऊं तो 2.2 प्लस, ठीक है, 3 से कुछ नहीं कट रहा, ठीक है, तो 4 इंटू फोर्टीन कितना होता है, तो 4 by 3, 4 into fourteen is 4 into 4 is 16, 16 का 6 कैरी 1, 56 अपॉन 30, यही आएगा, ठीक है। तो ये आ गया। एलसीएम ले लो अंदर, तो एलसीएम लेने पे ये आ जाएगा 2.2, मतलब, आ, 22 बाई 10 लिख सकता हूँ। तो 2.2 को हम लिख देते हैं कितना, 22 बाई 10। अच्छा, 10 और 30 का अगर मैं एलसीएम देखूं तो एक तो 10 है और एक 3 है, मतलब 30 एलसीएम आएगा। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो 9 into fourteen, 9 into two is 18, 18 का 8 कैरी 1, 18, 198 into fourteen upon 10, यही आएगा।
मल्टीप्लाइड विथ, यहाँ पे एलसीएम ले लीजिए, टेन और थर्टी का एलसीएम थर्टी आएगा, ठीक है, three, three into two is six, three into two is six, plus यहाँ पे फिफ्टी सिक्स यही आएगा, ठीक है। इसको और सॉल्व कर लें तो ये आ जाएगा one ninety eight multiplied with fourteen multiplied with six o six twelve, twelve का टू कैरी वन तो ट्वेल्व, वन ट्वेंटी टू, और नीचे यहाँ पर आ जाएगा ये टेन इंटू थर्टी, ठीक है। अगेन थर्टी से ये कैंसिल आउट करिए तो ये टेन हो जाएगा, और थ्री से ये कैंसिल आउट होगा तो three six times eighteen, three six times eighteen, और कुछ नहीं है। तो ये आपका सॉल्व होकर आएगा sixty six into fourteen, sixty six into fourteen, तो four into six is twenty four, two carry twenty four twenty six cross one into six, one into six, चार बारह, बारह का दो कैरी वन, आठ और नौ, नौ सौ चौबीस। तो इन दोनों का नौ सौ चौबीस और एक सौ बाईस का मल्टीप्लिकेशन भी है इसमें। Two into nine is eighteen cross two into two is four, two into two is four, two into nine is eighteen, double cross यहाँ पे फोर टू नाइन, तो ये आपका आएगा आठ आठ और यहाँ पे आठ और आठ सोलह, सोलह का छः कैरी वन, नौ और दस, दस और दो बारह, बारह का दो कैरी वन ग्यारह, तो ये आ जाएगा one one two six double eight upon hundred, तो one one two six point eight eight ये हमारी वैल्यू आई, ठीक है। ये हमारा वॉल्यूम आया है 45 गुलाब जामुन का। कितने गुलाब जामुन का? 45 गुलाब जामुन का सेंटीमीटर क्यूब में। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ वॉल्यूम ऑफ 45 गुलाब जामुन, जी जे लिख देता हूँ, ठीक है। अभी क्वेश्चन में हमसे बोला है कि सिरप की जो क्वांटिटी है वो 30% है, तो इसका 30% कैलकुलेट करिए। तो इसका अगर मैं 30% कैलकुलेट करूंगा तो यहाँ पे एक शीट और ले लेते हैं। नाउ नाउ 30% ऑफ, ठीक है, volume of gulab jamun is syrup, ये इन्होंने बोला है और यही पूछा है, बताइए कितना सिरप का वॉल्यूम है। तो यहाँ पे मैं बोलूँगा हमारा आंसर आया था पीछे one one two six, one one two six, one one two six point eight eight का आप थर्टी परसेंट कैलकुलेट कर लो, ठीक है। इतना आपका यहाँ पर हम कहेंगे सिरप का वॉल्यूम है गुलाब जामुन में, ठीक है। तो यहाँ पर शून्य से ये शून्य कट गया, थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो three into eight is twenty four, two carry twenty Four twenty six, two carry, three into six is eighteen, nineteen twenty, zero, two carry, three into two is six, seven और eight, three into one is three and three into one is three, ठीक है, अपॉन टेन, तो ये आ जाएगा कुछ आंसर यहाँ पर three three eight, three three eight approximately इतना क्यूब। प्लीज़ आप लोग चेक करिए और मुझे नीचे ज़रूर बताइए कमेंट बॉक्स में, ठीक है, कि सिरप का जो वॉल्यूम है वो कितना आया। तो मैंने एक अप्रॉक्सीमेट वैल्यू दी है, मैं मुझे लगता है मैंने सही वैल्यू दी है, थ्री थ्री एट आपका आंसर आएगा, ठीक है। ये गुलाब जामुन के अंदर वॉल्यूम है सिरप का। अगर आप क्वेश्चन देखें तो यही आपसे पूछा भी था। अब gulab jamun contains the sugar syrup up to about thirty percent of its volume, find approximately how much syrup would be found. तो मैं कहूँगा यहाँ पर जो सिरप का वॉल्यूम निकल के आया है वो आपका निकल के आया है three thirty eight centimetre cube. Done. आ जाइए लास्ट क्वेश्चन इस वीडियो का, जो कि है question number thirty five. The following table gives the distribution of the lifetime of 400 neon lamps. कितने लैम्प्स हैं? 400 नियॉन लैम्प्स हैं। तो ये लाइफ टाइम घंटों के अंदर दिया हुआ है। Find the average life time of lamp. इन्होंने कहा कि 15,000 घंटों से लेके कितना, 1500 घंटों से लेके 2000 घंटे तक जो बल्ब चलेगा, ऐसे 14 नंबर ऑफ बल्ब्स हैं। अगेन 2000 घंटों से लेकर यहाँ पे 2500 आवर्स तक 56 लैंप काम करेंगे, ठीक है। अगेन 2500 से लेके 3000, ये एक क्लास दी है। अगेन 3000 से लेके 3500 घंटे, 500 500 का फर्क दिख रहा है मुझे, 3500 से लेके 4000 घंटों का, ठीक है। और 4000 से लेके 4500 घंटे, तो 4000 से लेके 4500 घंटे और 4.5 से लेके 5000 घंटे, तो 4500 घंटों से लेके 5000 घंटे। कितने कितने बल्ब्स आपको दिए हुए हैं, तो यहाँ पे देखिए 14, 56, 60, 86 bulb, 74 bulb and 62 bulb, और यहाँ पर है 48 बल्ब्स। ये आपको फ्रीक्वेंसी दी है। तो ये जो कॉलम है ये आपकी फ्रीक्वेंसी का कॉलम है, ये आपके क्लास साइज सॉरी क्लास दी है, क्लासेस दी हैं, ठीक है। एक कॉलम इसमें और कर देते हैं, वो मैं कर देता हूँ क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी का। किसका? क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी का। ऐसा मैं क्यों कर रहा हूँ ये भी आपको फॉर्मूला लगाने पे समझ आएगा। मैं यहाँ पे एवरेज निकालना है तो मीन मीडियन मोड तीन तरीके होते हैं, मीडियन से सेंट्रल टेंडेंसी निकाल के दे रहा हूँ, ठीक है। तो देखिएगा पहली क्लास का तो क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी 14 ही आएगा, बट ये 14 जब 56 में ऐड होगा तो 60 और 10 70, अगेन 70 प्लस 60 इज 130, ठीक है, 130 प्लस 86 तो 6, 8 और 2 10, 11 और 216, 216 प्लस 4 इज 220, 220 और 70 इज 290। ठीक है, 290 में 2 ऐड हुआ तो ये 9 और 6 का सम, ये 15, 15 का 5, कैरी 1, 352, 352 में 8 ऐड हुआ 360 और ये आ गया 400। तो फाइनली 400 क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी यहाँ पे हमें मिल रही है। यही हमें यहाँ पे भी बोला था 400 नियॉन लैंप्स है। फॉर्मूला तो मैं बोलूँगा इसकी median class, sorry modal class देखिए, तो यहाँ पर अगर मैं देखूँ मीडियन से निकालता हूँ तो इसकी जो फ्रीक्वेंसी है वो सबसे ज़्यादा है, तो F की वैल्यू मैं कहूँगा 86 दिख रही है। ठीक है, क्लास जो से निकल के आई है उसकी लोअर क्लास लिमिट मतलब L की वैल्यू ये आपकी 3000 है। क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी इसकी एक क्लास पहले, ठीक है, एक होता है सक्सीडिंग क्लास, एक होता है प्रीसीडिंग क्लास। तो आपको जो क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी लेनी है, जो सीएफ लेनी है, वो प्रीसीडिंग क्लास की लेनी है, वो आ जाएगी 130। डन, ठीक है। और एच हर क्लास की जो हाइट है वो हमें दिख रही है 500। अगर इन सब वैल्यूज का मैं यूज करूं, कितनी वैल्यूज, 1 2 3 4, तो हमें मीडियन निकालने का फॉर्मूला पता है। ठीक है, एक शीट ले लेता हूं। तो यहाँ पे अगर मैं देखूं मीडियन निकालना, मतलब एवरेज निकालना है ना, तो किसी से भी कर सकते हैं। तो मीडियन अगर मैं निकालूं तो L प्लस यहाँ पे ये आपका आ जाएगा आ, कितना, कितने total number of neon bulbs हैं उसका n बाई टू कर दीजिए, उसमें से क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी माइनस कर दीजिए, अपॉन प्रेजेंट क्लास की फ्रिक्वेंसी क्या है मल्टीप्लाइड विथ हाइट। अगर इस फॉर्मूले से सॉल्व करता हूं तो मैं जल्दी से आंसर दे भी सकता हूं। तो L की वैल्यू यहां पर जो आपको मिल रही है वो है 3000, तो L है 3000 एडेड विथ 400 बल्ब थे तो 200 में से माइनस करिए। CF की वैल्यू हमने देखी थी 130 है, तो यहाँ पे ये 130, और फ्रीक्वेंसी उस पर्टिकुलर क्लास की अगर आप देखें तो वो थी 86, तो यहाँ पे ये 86 मल्टीप्लाइड विथ 500, इसको आपको सॉल्व करना है, सिंपल है। ठीक है, तो यहाँ पे अगर इसको सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा 3000 एडेड विथ 200 में से 130 गए 70, 70 बाय छियासी मल्टीप्लाइड विथ 500। ठीक है, यहाँ पे ये सॉल्व किया तो 3000 added with 7 into five is thirty five, triple zero upon eighty six.
ठीक है, सॉल्व करिए, मुझे आंसर बताइए। यहाँ पे मैं आपके आंसर का करूँगा वेट। ठीक है, तो यहाँ पर आप एवरेज दे सकते हैं, जो क्वेश्चन में आपसे पूछा था, find the average life time of a lamp, वो आपका एवरेज लाइफ टाइम मतलब घंटों के अंदर निकल के आएगा यहाँ पर। ठीक है, चलिए आंसर दीजिएगा कमेंट बॉक्स में, नीचे मैं वेट करूंगा। ये वीडियो यहाँ पर मैं करता हूँ अंत, और आपको बता दूं कि definitesuccess pathshala एक अकेला ऐसा प्लेटफॉर्म जो अभी आपको दे रहे हैं यहाँ पर प्रॉपर तरीके से सैम्पल पेपर्स का सॉल्यूशन। आपको सिर्फ हमारी वीडियोस को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, अपने दोस्तों तक वीडियोस को ज़रूर पहुंचाना है। ठीक है, सो that उन सब बच्चों की हेल्प हो पाए जिन्होंने अभी तक तैयारी चालू नहीं की है 10th क्लास स्टूडेंट्स 10th बोर्ड के लिए। ठीक है, तो उन 10th क्लास स्टूडेंट्स तक आप ज़रूर इस वीडियो को पहुंचाएं, उनसे बताइए कि भैया इतने सैम्पल पेपर करके चले जाओ, यहाँ पर आपको यही वेराइटीज़ देखने को मिलने वाली हैं। तो हमने मैक्सिमम टाइप की वेराइटीज़ जो सीबीएसई के सैम्पल पेपर्स हैं वो वीडियोज़ मैं अब आपके लिए रिलीज़ कर रहा हूँ। ठीक है, चलिए, तो आप हमें फॉलो कर सकते हैं इंस्टा टैली के ऊपर, और यहाँ पर मैं कहूँगा कि ये हमारे फ़ोन नंबर्स अवेलेबल हैं, डेफिनेटली हमें डायरेक्टली कॉल करें। ठीक है, आपके डाउट्स भी हम लोग यहाँ पे सॉल्व करेंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट सैम्पल पेपर में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखो। Bye and take care.